हेलो फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं William Shakespeare का एक नया play As you like it. Friends, आज के वीडियो लेक्चर में As you like it का source, composition year, setting and important characters को हम डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, लेक्चर बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो चलिए फ्रेंड्स लेट्स स्टार्ट। देखिए, अगर As you like it की बात करें तो ये जो कंपोज किया गया ये किया गया 1599 में। 1599। सेकंड थिंग, ये जो प्ले है ये एक पेस्टोरल कॉमेडी कही जाती है और you can say ये रोमांटिक कॉमेडी भी इसको हम कहते हैं, पेस्टोरल कॉमेडी और रोमांटिक कॉमेडी। इसके अगर हम सोर्स की बात करें तो फ्रेंड्स इसका एक जो चीफ सोर्स है वो रहा है थॉमस लॉज का रोजालिंड। रोजालिंड जो इसके चीफ कैरेक्टर्स आए हैं वो फ्रेंड्स इस सोर्स से आए हैं। इसके बाद कुछ और कैरेक्टर्स William Shakespeare ने इन्वेंट किए और ये जो प्ले है ये बन पड़ा है। इसकी अगर सेटिंग की बात करें तो देखिए एक्चुअल में एक फिक्शनल एक प्लेस है जो फॉरेस्ट ऑफ आर्डन में है, लेकिन ये माना जाता है कि कहीं-कहीं ये जो इसमें कुछ इंसिडेंट्स हैं, कुछ लोकेशन है वो रियल हैं और ये जो प्ले सेट हुआ है ये फ्रांस में सेट हुआ है। वो लोकेशन कहाँ की है? वो फ्रेंड्स फ्रांस की है। और फॉरेस्ट ऑफ आर्डन। अब बात कर लेते हैं हम प्ले के इम्पोर्टेंट कैरेक्टर्स की। तो फ्रेंड्स इम्पोर्टेंट कैरेक्टर्स में सबसे पहला नाम हम लेते हैं Orlando de Boys. Orlando de Boys, ये पूरा नाम है इस कैरेक्टर का, ऑरलैंडो डी बॉयज, और इन ब्रीफ इसको ऑरलैंडो कहा जाता है। ये जो बेटा है ये है फ्रेंड्स रोलैंड डी बॉयज का।
Roland de Boys का। और फ्रेंड्स दूसरी बात है कि यहाँ जो ये, ये कैरेक्टर है इसके और दो भाई हैं, एक है ओलिवर डी बॉयज और दूसरा है Jacques de Boys. And Jacques de Boys are the brothers. यानी अगर हम इस प्ले में बात करें तो ये तीन भाई हैं और रोलैंड डी बॉयज़ के यानी तीन बेटे हैं, एक है Orlando de Boys, Oliver de Boys and Jacques de Boys. Friends ये जो करेक्टर है ये क्या करता है, ये अपना घर छोड़ देता है और ये फॉरेस्ट ऑफ आर्डन में चला जाता है एक ओल्ड एडम के साथ। Leaves home and goes to forest of Arden with Adam, old Adam. और फ्रेंड्स यहाँ एडम एक ऐसा कैरेक्टर है जो एडम का रोल प्ले किया वो ये माना जाता है कि खुद William Shakespeare ने किया। फ्रेंड्स जो ओरलैंडो है, ओरलैंडो को ये पता लग जाता है कि उसका जो भाई है ओलिवर वो उसको मारने की प्लानिंग कर रहा है और उस घटना के बाद ये घर छोड़ देता है। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए अब लिख लेते हैं। Orlando learns that his boy, uh, that his brother Oliver is planning to kill him. बात क्लियर है फ्रेंड्स? और ये जो ओरलैंड, चलिए पहले इस, इतना लिख लेते हैं, आ, आगे बाद में डिस्कस करेंगे, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो ये जो कैरेक्टर है फ्रेंड्स ओरलैंडो, ये प्रेम करता है रोजालिंड से। किससे फ्रेंड्स? रोजालिंड से। और अंत में उसकी रोजालिंड से शादी हो जाती है। At the end he and Rosalind gets wed.
फ्रेंड्स जो सेकंड कैरेक्टर है वो है ओलिवर डी बॉयज। और ये ओलिवर डी बॉयज कौन है? ये फ्रेंड्स एक ऐसा यूथ है, एक ऐसा युवक है जो ट्रिचरियस है, जो धोखेबाज व्यक्ति है यहाँ पर, और धोखेबाज है ये। इवन अब इसका जो सगा भाई है ऑरलैंडो, ऑरलैंडो को ये मारने की भी कोशिश करता है, ट्राइज टू किल ऑरलैंडो। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स ये कोशिश ऑरलैंडो को मारने की करता है, लेकिन काम उल्टा होता है। ऑरलैंडो क्या करता है, इसको एक बार तो सांप के काटने से इसको बचा लेता है। Clear friends, Orlando saves him from being killed by a deadly snake, from being killed by a deadly snake. बात क्लियर हो गई फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं। जब प्ले आगे बढ़ता है, प्ले का अंत होता है, तो दोनों भाई रिकनसाइल्ड हो जाते हैं। मीन्स दोनों के बीच जो मनमुटाव था, भेदभाव था, वो मिट जाता है। Finally two brothers are reconciled, two brothers are reconciled, B R O T H E R S. Clear friends, ठीक कर लीजिएगा इसको। और ये जो कैरेक्टर है ओलिवर, ये प्रेम करता है सीलिया से। और सीलिया कौन है फ्रेंड्स? रोजालिंड की कजन है। तो falls in love with Celia. Clear friends, तो चलिए नोट कर लेते हैं और स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं। फ्रेंड्स नेक्स्ट कैरेक्टर है Jacques de Bois. Jacques de Bois.
देखिए जैक्स डी बॉयज कौन है? ये जो सर रोलैंड डी बॉयज हैं, रोलैंड डी बॉयज का ये बेटा है, और जो ओलिवर है और ओरलैंडो है उनका ये भाई है। यानी दो भाई अभी हम डिस्कस कर चुके हैं, तीसरा भाई अगर है तो वो है Jacques, son of Sir Rowland de Boys. Clear friends? And brother to Orlando and Oliver. देखिए होता क्या है प्ले में, जो एक भाई है ओलिवर, ये अपने दोनों भाइयों के प्रति पक्षपात करता है। और ये क्या करता है, जो ओरलैंडो है, ओरलैंडो को तो स्कूल नहीं भेजता, लेकिन ये ओलिवर को स्कूल भेज देता है। Clear friends? Favoured by Oliver over Orlando. बात क्लियर हुई friends? Favoured by Oliver over Orlando and he is sent to school. और आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट कैरेक्टर है फ्रेंड्स यहाँ Duke Frederick. Duke Frederick, Duke Frederick कौन है? ये इस कॉमेडी की बात करें तो इस कॉमेडी में ये विलेन है। Clear friends? The villain of this comedy. और ये करता क्या है, इसका एक भाई है जो ड्यूक है, या जिसको ड्यूक सीनियर भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ दो ड्यूक है, एक ड्यूक है और एक ड्यूक फ्रेडरिक है। तो जो बड़ा भाई है वो है फ्रेंड्स ड्यूक, जिसको ड्यूक सीनियर भी कहा जाता है, और जो छोटा भाई है वो है ड्यूक फ्रेडरिक। तो छोट बड़ा भाई सज्जन है, ड्यूक है, लेकिन छोटा बिल्कुल विलेन है और ये एक दुष्ट है। तो ये क्या करता है, banishes his elder brother Duke.
brother Duke, और you can say Duke senior भी जिसको हम कहते हैं प्ले में। बात क्लियर हुई फ्रेंड्स? यानी उसका राज्य हड़प लेता है। और इवन ये उसकी जो बेटी है ड्यूक की, जो रोजलिंड है, रोजलिंड को भी ये एग्जाइल कर देता है। Also exiles his brother's daughter Rosalind. Point clear हुआ फ्रेंड्स? और जब प्ले समाप्त होता है तो प्ले के अंत में ये क्या होता है, ये एक एक जो हर्मिट है, एक साधु है, उसके संपर्क में आके ये चेंज हो जाता है। और लास्ट में फ्रेंड्स क्या करता है, जो आपका गार्डन है forest of Arden, forest of Arden में ये एक मोनेस्टिक लाइफ ये जीने लगता है। Clear friends? In the end he converted into a hermit and leads a monastic life in the garden of, sorry, forest, not garden, forest of Arden. बात क्लियर हो गई फ्रेंड्स? चलिए फिर नोट कर लेते हैं फ्रेंड्स। बात कर लेते हैं प्ले की हीरोइन की। तो रोजालिंड है यहाँ एक कैरेक्टर। रोजालिंड कौन है? The heroine of the play. बात क्लियर? किसकी बेटी है? जो ड्यूक है या ड्यूक सीनियर है उसकी ये बेटी है, the daughter of the duke. और फ्रेंड्स इसी के अलावा इसका जो अंकल है फ्रेडरिक, वो इसको एग्जाइल कर देता है, अभी हमने पढ़ा ही है। चलिए चाहे तो लिख लेते हैं, exiled by his uncle Frederick. Clear friends, कौन है इसका अंकल? फ्रेडरिक। फ्रेडरिक इसको एग्जाइल कर देता है। और जब ये एग्जाइल कर देती, कर दी जाती है, फॉरेस्ट ऑफ आर्डन में जाती है, तो इसके साथ दो कैरेक्टर और होते हैं, वो होते हैं फ्रेंड्स, एक तो इसकी कज़न यानी सीलिया और दूसरा कैरेक्टर होता है Touchstone. Clear friends, accompanied by Celia and Touchstone. Celia and Touchstone. बात clear friends? She goes to the forest of Arden, while she goes to the forest of Arden. और फ्रेंड्स जब ये फॉरेस्ट ऑफ आर्डन में होती है तो ये डिस्गाइज कर लेती है एज ए यंग मैन और उसका नाम होता है Ganymede. Clear friends, in the forest of Arden she disguises herself as a young man. देखिए दोनों ही कैरेक्टर हैं, यानी सीलिया है और रोजालिंड है, दोनों ही डिस्गाइज कर लेती हैं और किसके, एक पुरुष के रूप में ये वहाँ रहती है। और यहाँ जो ये है रोजालिंड, इसका नाम होता है फ्रेंड्स गैनीमेड। पॉइंट क्लियर हो गया, पता लग गया रोजालिंड कौन है, कैसे है। अब बात कर लेते हैं रोजालिंड के फादर की, और जिनका नाम है, हम ऑलरेडी दो बार नाम ले चुके हैं, वो है कैरेक्टर ड्यूक, और you can say Duke senior. Clear friends, ये कौन है? ये एक्चुअल में एक फादर हैं रोजालिंड के। और दूसरी बात है कि इनको बैनिश कर दिया जाता है to forest of Arden by his younger brother Frederick. Banishes to the forest of Arden by his younger brother Frederick. Point clear friends. और लास्ट में क्या होता है कि इनकी जो प्रॉपर्टी है और जो इनका पोजीशन है वो इनको वापस मिल जाती है। In the end of the play He gets his property and possessions. Property and possessions. बात क्लियर हो गई फ्रेंड्स? तो चलिए नोट कर लेते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है और सीलिया। क्या है फ्रेंड्स? सीलिया। सीलिया कौन है? रोजालिंड्स की कजन है और उसकी इवन क्लोज फ्रेंड है। Rosalind's cousin and close friend. क्योंकि जब रोजालिंड को एग्जाइल किया जाता है तो सीलिया भी कह देती है कि अगर दीदी जा रही है तो दीदी के साथ मैं भी जाऊंगी। इतना प्रेम दोनों बहनों में है। ड्यूक फ्रेडरिक की बेटी है, Duke Frederick's daughter. Point clear हुआ friends? Accompanies Rosalind to the forest of Arden. To the forest of Arden. Point clear friends? जब ये फॉरेस्ट ऑफ आर्डन में होती है तो ये भी डिस्गाइज होती है, और ये किस रूप में डिस्गाइज होती है? ये डिस्गाइज हो जाती है अलीना के रूप में। इसका नाम जो है वो फ्रेंड्स है अलीना। चलिए यहीं लिख देते हैं, डिस्गाइज्ड एज अलीना। और ये फ्रेंड्स मिलती है, किससे मिलती है? ओरलैंडो के भाई से, और जिसका नाम है ओलिवर। ओलिवर से मिलती है, उस, उसके साथ इसको प्रेम हो जाता है। Clear friends? She meets Orlando's brother Oliver and falls in love with him. Point clear friends? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट कैरेक्टर है फ्रेंड्स टच स्टोन। टच स्टोन क्या है? इस प्ले में जो क्लाउन है वो है।
the clown in the play. और फ्रेंड्स क्लाउन के नाम मुझे याद आया, सारे प्लेज में 37 के 37 प्लेज में जो मैंने क्लाउन्स थे वो एक लेक्चर में आपको दिए थे, और अगर हो सकता है तो आप उस लेक्चर में कम से कम उसको याद कर लें ताकि हर प्ले का आपको क्लाउन पता लग जाए। सबका ना याद करें तो अगर आप हिस्टोरिकल प्लेज भी छोड़ देते हैं तो बाकी को आप कम से कम याद कर लें, यानी 20-25 आपको याद होने चाहिए कि प्लेज में क्लाउन कौन से हैं। और फ्रेंड्स ये जो क्लाउन है टच स्टोन, जब रोजालिंड और सीलिया फॉरेस्ट जाती हैं तो ये उनके साथ चला जाता है, accompanies Rosalind and Celia to the forest, to the forest. और फॉरेस्ट का नाम क्या है friends? Forest of Arden. Birnam Wood किसमें है? बिर्नम वुड, अभी एक पीछे हमने एक प्ले किया था बिर्नम वुड, उसमें हमने बिर्नम वुड का जिक्र किया था, वो किसमें है? चलिए कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा, एक रिवीजन हो जाएगा आपका, आ, मुझे भी पता लग जाएगा कि आप सिंसियरली इन चीज़ों को ले रहे हैं या नहीं ले रहे हैं। फ्रेंड्स जो टच स्टोन है ये ऑड्रे है एक कैरेक्टर, ऑड्रे से एक कंट्री वुमेन है ऑड्रे, ऑड्रे से इसको प्रेम हो जाता है, falls in love with Audrey, a country woman. तो फ्रेंड्स अभी दो तीन पेयर तो बन गए हमारे, एक तो सीलिया का बना, टच स्टोन का बना और रोजालिंड का बना। क्लियर फ्रेंड्स? और टच स्टोन के बारे में बता दूं मैं आपको, ये William Shakespeare के जो ग्रेटेस्ट फूल्स हैं, ग्रेटेस्ट क्लाउन्स हैं, उनमें से एक क्लाउन ये भी है। यानी जो William Shakespeare के टॉप क्लाउन्स हैं, टॉप फूल्स हैं, उनमें से टच स्टोन का नाम लिया जाता है। तो लिख दूं इस पॉइंट को भी, चलिए, one of the greatest clowns of William Shakespeare. Clear friends? तो चलिए नोट कर लें। एक कैरेक्टर है फ्रेंड्स यहाँ जैक्स। जैक्स कौन है? जो ड्यूक सीनियर है, ड्यूक सीनियर के जो नोबलमैन हैं उनमें से एक है, यानी one of Duke senior's noblemans.
बात क्लियर हुई फ्रेंड्स? इसी के साथ साथ ये ड्यूक सीनियर के साथ जो फॉरेस्ट ऑफ आर्डन है उसमें ये रहता है, यानी ये ड्यूक सीनियर का साथ नहीं छोड़ता। चलिए यही बढ़ा देते हैं आगे। Who lives with Duke in the forest. Point clear हुआ फ्रेंड्स? ये जो कैरेक्टर है इसको कहा जाता है मेलनकली जैक्स। मेलनकली जैक्स और J A Q U E S, Jaques. Clear friends? M E L A N, spelling mistake हो गई है, इसको ठीक कर ले, मेलनकॉली। क्लियर? और मेलनकली का मतलब होता है उदासी, तो ये उदासी भरा कैरेक्टर यहाँ दिखाया गया है जैक्स। जैसे फ्रेंड्स पीछे हमने मर्चेंट ऑफ वेनिस पढ़ा था, वहाँ भी एक मेलनकली कैरेक्टर था और वो कौन था? एंटोनियो। क्लियर फ्रेंड्स? यहाँ जो ओलिवर है, ओलिवर के दो सर्वेंट हैं, टू सर्वेंट्स हैं, और उन सर्वेंट्स के नाम है फ्रेंड्स, एक एडम है और एक डेनिस है। एडम एंड डेनिस, ये कौन है फ्रेंड्स? ये है servants of Oliver. Point clear? Corin and Silvius, ये दो मेल हैं जो शेफर्ड्स हैं। Corin, C O R I N, Corin and Silvius. Clear friends? तो ये क्या है? शेफर्ड्स हैं। और कैसे शेफर्ड्स हैं? ये हैं मेल। क्लियर फ्रेंड्स? एक कैरेक्टर है ऑड्रे। ऑड्रे कौन है? कंट्री वुमेन है, अभी पीछे जिक्र भी किया था। अ कंट्री वुमेन। और फ्रेंड्स ये जो प्रेम करती है ये करती है William से। एक कैरेक्टर है यहाँ William, William से प्रेम करती है और उसी से ये शादी कर लेती है। Loves and weds William. Clear friends? तो चलिए नोट कर लेते हैं।
फ्रेंड्स, प्ले में एक कैरेक्टर ऐसा है जो बार-बार धमकी देता है कि अगर मैं, जो मेरा प्रेम है वो सफल नहीं हुआ तो मैं सुसाइड कर लूँगा। और वो अजीब गरीब कैरेक्टर कौन है? वो है फ्रेंड्स सिल्वियस। जी हाँ, अभी जिसका हमने जिक्र किया था सिल्वियस, ये शेफर्ड है, अभी हमने लिखा था। और ये किससे प्रेम करता है? ये एक कैरेक्टर है फ्रेंड्स फेबे, फेबे से प्रेम करता है। The shepherd who loves Phebe, Phebe से प्रेम करता है। और फेबे क्या करती है फ्रेंड्स, कॉन्स्टेंटली इसको रिजेक्ट करती जाती है, इसका जो प्रपोजल है उसको वो रिजेक्ट करती जाती है। Phebe constantly rejects him, Phebe reject करती जाती है, तो ये धमकी दे देता है कि मैं सुसाइड कर लूंगा। He constantly threats that he will commit suicide. Clear friends? जो फेबे है, फेबे कौन है? एक पेस्टोरल गर्ल है जो सिल्वियस की प्रेमिका है, बिलविड ऑफ सिल्वियस। और फ्रेंड्स ये जो फेबे है ये किसी और से प्रेम करती है, और ये किससे प्रेम करती है? ये प्रेम करती है गनीमेड से। Clear friends? She falls wildly in love with Ganymede, in love with Ganymede. और गनीमेड कौन है फ्रेंड्स? गनीमेड है जो रोजलिंड है इन डिस्गाइज। क्लियर? इसको नहीं पता होता कि ये लड़की है, ये, अ, जो रोजलिंड है, रोजलिंड को लड़का ही समझती रहती है और उससे इसको प्रेम हो जाता है।
Rosalind in disguise. Point clear हुआ फ्रेंड्स। और फाइनली क्या होता है, इसकी शादी किससे हो जाती है, वो सिल्वियस के साथ इसकी शादी हो जाती है। Finally she weds Silvius, weds Silvius. Point clear हुआ। तो एक पेयर, पेयर जो है फ्रेंड्स यहां बन गया। नेक्स्ट कैरेक्टर है फ्रेंड्स एमीन्स। एमीन्स कौन है? एक लॉर्ड है attending duke senior, a lord attending duke senior. बात क्लियर है फ्रेंड्स। और ये क्या है, ये प्ले में एक सिंगर दिखाया गया है। ये क्या करता है, ब्यूटीफुल लिरिक्स ये गाता रहता है। He sings beautiful lyrics. Point clear है फ्रेंड्स। तो चलिए बहुत सारे कैरेक्टर्स निपट गए और एक दो बच्चे हैं, इसको नोट कर लेते हैं। पहले एक कैरेक्टर है फ्रेंड्स यहाँ चार्ल्स। चार्ल्स कौन है? एक प्रोफेशनल रेसलर है, एक कुश्तीबाज है यहाँ चार्ल्स। हालांकि माइनर कैरेक्टर है। और एक चीज और बता दूं फ्रेंड्स, ये जितने भी प्ले हैं, जो इम्पोर्टेंट प्ले हैं, इसके इवन जो माइनर कैरेक्टर्स हैं वो भी आप लर्न कर लें, क्योंकि जो इम्पोर्टेंट प्लेज हैं उनके अक्सर माइनर कैरेक्टर्स वहाँ पूछ लिए जाते हैं कि ये कौन है, कैसे है, कहाँ है, क्या करता है। और जो माइनर प्लेज हैं, मीन्स ऐसे प्लेज हैं जो अनइम्पॉर्टेंट हैं, उनके मेजर कैरेक्टर पूछे जाते हैं। जैसे टू जेंटलमैन ऑफ वरोना, इसमें टू जेंटलमैन कौन है, पैरिकल्स है, इसमें इसका हीरो कौन है या इसका सबटाइटल क्या है। तो इस तरह के क्वेश्चंस अक्सर आते हैं। तो ध्यान ये रखें जो इंपॉर्टेंट कैरेक्टर, इंपॉर्टेंट प्ले है उसमें इवन जो छोटे से छोटा कैरेक्टर है उसको भी आपको पता होना चाहिए कि ये कौन है। क्लियर फ्रेंड्स। एक कैरेक्टर है लाबा। लाबा कौन है? एक कॉर्टियर है अटेंडिंग फ्रेडरिक।
A courtier attending Frederick, F R E D E R I C K, Frederick. Clear हुआ फ्रेंड्स? एक कैरेक्टर है डेनिस। डेनिस क्या है? जो ओलिवर डी बॉयज है उसका सर्वेंट है। शायद नाम लिखा था क्या डेनिस का? चलो मुझे ध्यान आ रहा है, नहीं लिखा हुआ, अब लिख लेते हैं, servant to Oliver de Boys. Clear friends? तो लेक्चर भी काफ़ी लेंदी हो गया, लेकिन हमने जितने इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स थे वो सारे डिस्कस कर लिए। इवन जो माइनर कैरेक्टर्स थे उनको भी हमने यहाँ ले लिया। और आई थिंक अब कैरेक्टर्स का तो टॉपिक यहाँ आपका कंप्लीट हो गया। अब कैरेक्टर्स में और बहुत ज़्यादा नहीं पूछेगा आपसे। तो चलिए फ्रेंड्स, जो कमेंट कहा था आपसे करने के लिए वो ज़रूर कमेंट करके बताएं। और चैनल पर पहली बार आए हैं फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने फ्रेंड्स को हाँ ज़रूर शेयर कर दें, ताकि सभी को ये जो ऑथेंटिक और क्वालिटी मटेरियल है ये फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता रहे। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे प्ले की समरी को, और समरी के बाद फिर हम स्पीडली अब काम को बढ़ाते हैं अपने। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Now thanks for watching. Hello friends, हम सीख रहे हैं As you like it a play by William Shakespeare. Friends, पिछले लेक्चर में हम As you like it के कैरेक्टर डिस्कस कर चुके हैं और आज हम इस प्ले की समरी लेंगे। फ्रेंड्स, मैं पूरा प्ले आपको समअप करता हूँ, तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। देखिए, जो प्ले शुरू होता है एक्चुअल में ये फ्रांस में शुरू होता है। तो फ्रांस में एक ड्यूक था और ड्यूक का नाम था फ्रेडरिक। तो फ्रेडरिक ने क्या किया फ्रेंड्स, इसका अपना बड़ा भाई था जिसको ड्यूक सीनियर के नाम से हमने प्ले में जाना है। तो ड्यूक सीनियर की जो संपत्ति थी, उसका जो राज्य था वो इसने हड़प लिया और राज्य हड़पने के बाद ये खुद राजा बन गया। अब इसके बाद क्या करता है ये, अपना जो भाई है इसका सगा, यानी जो ड्यूक सीनियर है, उसको कुछ वफादार साथियों के साथ फॉरेस्ट ऑफ आर्डन में इसने ज़बरदस्ती वहाँ उनको भेज दिया। लेकिन फ्रेंड्स, फ्रेडरिक ने ड्यूक सीनियर की जो बेटी थी जिसका नाम था रोजालिंड, रोजालिंड को अपने महल में अपनी बेटी सीलिया के साथ रहने की परमिशन दे दी। दोनों जो कज़न थी सीलिया और रोजालिंड, ये दोनों फास्ट फ्रेंड भी बन गई और दोनों बहुत एक दूसरे से बहुत प्रेम करती थी। उधर फ्रेंड्स एक कैरेक्टर है सर रोलैंड डी बॉयज़। तो सर रोलैंड डी बॉयज़ का जो सबसे छोटा बेटा है ओरलैंडो, ओरलैंडो ने एक पहलवान था चार्ल्स, चार्ल्स को हरा दिया। अब जब चार्ल्स को हरा दिया तो सब लोगों ने उसकी बड़ी प्रशंसा की और वहाँ पर पहली बार रोजालिंड को पहली नज़र में ओरलैंडो से प्रेम हो गया।
जो रोजालिंड थी वो बड़ी काइंड हार्टेड थी, बड़ी पोलाइट थी और इसी नेचर के कारण सब उसे बड़ा प्रेम करते थे। तो फ्रेडरिक को लगा कि रोजालिंड के कारण जो उसकी अपनी बेटी है सीलिया, सीलिया की वैल्यू कम हो रही है, तो इसलिए उसने एक दिन गुस्से में क्या किया, रोजालिंड को भी कहा कि 24 घंटे के अंदर वो भी महल छोड़ दे। सीलिया जब रोजालिंड महल से निकली तो सीलिया ने भी फॉलो किया। सीलिया ने कहा कि दीदी अगर आप जा रही हो तो मैं भी आपके साथ चलूँगी। तो सीलिया भी रोजालिंड के साथ महल से निकल पड़ी और वहाँ एक वफादार उनके साथ था, वो था टच स्टोन। टच स्टोन उन दोनों के साथ गया ताकि एक सिक्योरिटी वहाँ उनको मिल सके। और फ्रेंड्स ये दोनों ही जो फ्रेंड, ये दोनों ही जो कज़न थी, ये पुरुषों के वेश में निकल पड़ी और कहाँ पहुँच जाती है, ये पहुँच जाती है फॉरेस्ट ऑफ आर्डन। उधर फ्रेंड्स जो ओलिवर था, ओलिवर ने भी अपना जो भाई है उसका सगा ओरलैंडो, उसके साथ बड़ा बुरा व्यवहार किया और उसकी जो एजुकेशन थी, एजुकेशन पर उसने उसको ध्यान नहीं दिया। इवन जो उसकी पैतृक संपत्ति उसको मिली थी वन थाउजेंड पाउंड्स, वो भी उसको नहीं दी। और इवन उसने तो जो चार्ल्स था, कुश्ती में एक पहलवान था, उस पहलवान से उसको मरवाने की भी कोशिश की, लेकिन वो यहाँ सफल नहीं होता अपनी प्लानिंग में। जो ओरलैंडो है, ओरलैंडो के पास था एक बूढ़ा सेवक और वो था एडम। एडम ने भी उसको सलाह दी ओरलैंडो को कि तुम अब तुरंत जो है घर यहाँ छोड़ दो, क्योंकि यहाँ इस घर में रहना अब तुम्हारे लिए सेफ नहीं है। और एडम और ओरलैंडो दोनों ही कहाँ चले गए, दोनों चले जाते हैं friends forest of Arden. Clear friends, एक तरफ रोजालिंड और सीलिया फॉरेस्ट ऑफ आर्डन थी और इधर दूसरी तरफ ये फॉरेस्ट ऑफ आर्डन चला गया। अब जैसे ही ये फॉरेस्ट ऑफ आर्डन पहुंचते हैं तो एडम का जो बूढ़, चूंकि बूढ़ा था, थक गया, भूख के मारे बड़ा बुरा हाल था, व्याकुल हो गया। तब ऑरलैंडो क्या करता है, एक नंगी तलवार लेके भोजन की तलाश में निकलता है और जब भोजन की तलाश में निकलता है तो उसका एक जगह सामना होता है, वो होता है ड्यूक सीनियर से। तो ड्यूक सीनियर जब उसको देखते हैं तो बड़ा बड़े खुश हो जाते हैं जब उन्हें पता लगता है कि वो उनका जो फ्रेंड है सर रोलैंड, रोलैंड का वो बेटा है। दूसरी ओर क्या होता है, जो सीलिया थी, अब सीलिया की खोज की गई और ये माना गया कि जो ओरलैंडो है, ओरलैंडो दोनों बहनों को लेके भाग गया है। इसलिए फ्रेंड्स जो ड्यूक फ्रेडरिक था, फ्रेडरिक ने जो ओरलैंडो था, ओरलैंडो का बड़ा भाई था ओलिवर, ओलिवर को बुलवाया। उससे कहा कि भाई वो तु, तुम हैं, तुम्हारा जो छोटा भाई है वो इन दोनों लड़कियों को लेके भाग गया है, उसको बुलाओ, उसको मेरे सामने लाओ, और अगर नहीं लाते तो तुम मेरी जो रियासत है उसको छोड़ के चले जाओ।
इस पे ओलिवर कहता है कि महाराज, मैंने तो जो मे, मेरा भाई है ऑरलैंडो, मैं तो कभी भी उसके प्रति मेरा प्रेम नहीं रहा और मुझे नहीं पता वो कहाँ गया है। इस पर फ्रेडरिक गुस्सा हो जाता, कहता तुम भी धोखेबाज हो, तुम अपने भाई का पक्ष कर रहे हो। वो ओलिवर की संपत्ति हड़प करने का आदेश दे देता है और इस प्रकार जो ओलिवर है, ऑरलैंडो तो चूंकि ऑलरेडी चला गया था जंगल में, अब जो ओलिवर है, ओलिवर भी फॉरेस्ट ऑफ आर्डन में चला जाता है। फ्रेंड्स, अब सारे कैरेक्टर्स अब कहाँ चले गए? फॉरेस्ट ऑफ आर्डन चले गए। कहानी किधर बढ़ती है? अब फॉरेस्ट ऑफ आर्डन में सारा आगे की जो इंसिडेंट्स है वो वहाँ घटित होती है। ऑरलैंडो रोजालिंड के प्रेम में कवि बन गया और कवि बनने के बाद वो कविताएं पेड़ों पे लटका देता है, पेड़ों की जो छाल है उस पे भी वो रोजालिंड का नाम लिखता रहता है। जो गनीमेड के वेश में थी वो उसके पागलपन को ठीक करने के लिए कहती है और फिर वो इशारों इशारों में कहती है कि चलो तुम मुझे मान लो कि मैं यहाँ रोजालिंड हूँ, मुझे रोजालिंड मान के तुम प्रेम कर लो। उधर फ्रेंड्स जो रोजालिंड है वो एक कैरेक्टर है फीबे। फीबे को वो बुरा भला कहती है। क्यों कहती है? क्योंकि वो सिल्वियस के प्रति सिंसियर नहीं है। लेकिन फीबे जैसे ही रोजालिंड को पहली बार देखता है, गनीमेड के भेष में देखता है, देखती है, फीबे लेडी है फ्रेंड्स, तो वो उसको प्रेम करने लगती है। और उधर जो एक कैरेक्टर है टच स्टोन, टच स्टोन भी एक गांव की लड़की है ऑड्रे, ऑड्रे से प्रेम करने लगता है। कहानी आगे बढ़ती है। फिर हम क्या देखते हैं कि एक दिन ऑरलैंडो है, ऑरलैंडो ने, ऑरलैंडो अपने भाई ओलिवर को पेड़ के नीचे सोया हुआ देखता है। तो अब वो वहाँ देखता है तो वहाँ वो क्या नोटिस करता है कि उसके गर्दन के चारों ओर एक सांप लिपटा हुआ है और एक भूखी शेरनी भी झाड़ियों में छिपी हुई है। यहाँ ऑरलैंडो, चूंकि ऑरलैंडो को तो पहले ही ओलिवर ने मारने की साजिश की थी, लेकिन ऐसा नहीं होता। यहाँ पर क्या करता है ऑरलैंडो, अपने भाई के प्रति बड़ा सिंसियर है, बड़ा प्रेम करता है अपने भाई से, और यहाँ अपने भाई को वो बचा लेता है, सांप से भी बचा लेता है और फ्रेंड्स जो भूखी शेरनी है उससे भी बचा लेता है। वो क्या देखती है, क्या देखता है कि जो खून से सना हुआ एक रुमाल देखता है और रुमाल देखने के बाद गनीमेड यानी जो रोजालिंड है वो बेहोश हो जाती है। और बेहोश होने के बाद जब वो होश में आती है, जल्दी ही होश में आ जाती है। उधर फ्रेंड्स जो कैरेक्टर थे ओलिवर और इसकी जो फ्रेंड थी, जो इसकी बहन थी रोजालिंड की, सीलिया, जैसे ही ओलिवर सीलिया को देखता है तो पहली नज़र में दोनों का प्रेम हो जाता है दोनों को, और वो एक प्लान कर लेते हैं कि हमें शादी करनी है। कहानी आगे बढ़ती है तो हम क्या देखते हैं कि अगली जो मुलाकात होती है उसमें ऑरलैंडो गनीमेड से कह रहा है कि मैं तुम्हें रोजालिंड मान के ज़्यादा दिन जिंदा नहीं रह सकता, क्योंकि जो मेरा भाई है उसकी शादी होने जा रही है। अब कल को मेरे भाई की शादी हो जाएगी और मेरे भाई की शादी का जो दुख है वो मेरे दुख को, उसकी जो खुशी है शादी की वो मेरे दुख को बढ़ा रही है।
उधर गनीमेड कहता है कि चलो मैंने अपने चाचा से एक जादू सीखा है और उस जादू की वजह से अगर तुम कह रहे हो तो मैं तुम्हारे सामने रोजलिंड को ला दूंगा और उससे फिर तुम विवाह कर लेना। अब अगले दिन जो गनीमेड है वो तो फ्रेंड्स एक्चुअल में क्या है, रोजलिंड है, जो डिस्गाइज थी वो रोजलिंड के रूप में आ जाती है। और रोजलिंड के रूप में आने के बाद निश्चय किया जाता है कि ऑरलैंडो और रोजलिंड, उधर सीलिया और जो ओलिवर है, उन दोनों का विवाह जो है वो एक ही दिन हो। विवाह के लिए सहमति दे देती है और टचस्टोन और ऑड्रे भी विवाह कर लेते हैं। और इधर फ्रेंड्स जो जैक्स है, जैक्स जो सल जो रोलैंड डी बॉयज़ है उनका दूसरा बेटा है, वो एक खबर देता है, वो कहता है कि जो ड्यूक है, ड्यूक फ्रेडरिक है, फ्रेडरिक का जो हार्ट है वो बदल गया है और अब वो कह रहा है कि मैं तो हमेशा के लिए अब एक, एक हर्मिट बन जाऊंगा, मैं साधु बन जाऊंगा और अब मैं हमेशा इस जंगल में रहूंगा। फ्रेंड्स कहानी आगे बढ़ती है। इधर जो फीबे है, फीबे विवाह के लिए सहमति दे देती है और आड्रे और टचस्टोन भी विवाह कर लेते हैं। और उधर जो फ्रेंड्स जैक्स है, जो सर रोलैंड डी बॉयज़ का दूसरा बेटा है, वो आके खबर देता है कि जो फ्रेडरिक है, फ्रेडरिक का भी हार्ट चेंज हो गया है और अब फ्रेडरिक ने डिसाइड कर लिया है कि मुझे एक हर्मिट बन जाना है, मुझे एक सन्यासी बन जाना है और मैं अब राजकाज छोड़ के जंगल में ही रहूँगा। और इस प्रकार जो ड्यूक सीनियर है उसको उसका राज्य वापस मिल जाएगा, मिल ही जाएगा जब फ्रेडरिक ने यहाँ डिसाइड कर लिया है तो। उधर कैरेक्टर्स खुश हैं, कई पेयर बन गए, कई शादियाँ हो गई और लास्ट में गाना बजाना होता है और उसी के साथ जो नाटक है वो हैप्पी एंडिंग के साथ फ्रेंड्स खत्म हो जाता है। तो ब्रीफ में मैंने आपको समरी फ्रेंड्स सारी इंपॉर्टेंट जो चीज़ें थी वो आपको बता दी हैं और आई होप ये लेक्चर जो है ये आपको जो प्ले है, प्ले की समझ आपको इस लेक्चर से अच्छे से हो गई होगी। तो चलिए फ्रेंड्स आज का लेक्चर यहीं फिनिश करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में और नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे important quotes as well as important questions. तो चलिए friends, now thanks for watching this video. Hello friends, हम सीख रहे हैं as you like it a play by William Shakespeare. Friends, इस प्ले की हमने समरी डिस्कस की, इसके कैरेक्टर्स डिस्कस किए and now we are going to discuss its important quotations. तो फ्रेंड्स जो कोटेशंस हैं, सारी इंपॉर्टेंट कोटेशंस आपको आज के लेक्चर में मिलेंगी। लेक्चर बड़ा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, तो चलिए फ्रेंड्स लेट्स स्टार्ट। देखिए सबसे पहले कोटेशन सबसे इंपॉर्टेंट कोटेशन मुझे याद आती है और जैक्स कहता है, ऑरलैंडो से कहता है, क्या कहता है? The worst fault you have is to be in love. कि जो सबसे बुरा आपका फॉल्ट होता है, जो आप, आपकी सबसे बड़ी भूल है, वो ये है कि यू आर इन लव, कि तुमने प्रेम किया है। The worst fault you have is to be in love. Clear friends? देखिए जो ओरलैंडो है उसको प्रेम हो जाता है और प्रेम में वो यहाँ वहाँ पेड़ों पे कविताएं अपना टांगता रहता है, पेड़ की छाल पे अपना वो, अ, ओरलैंडो नाम लिखता रहता है। तो जब वो नाम लिखता रहता है अपनी प्रेमिका का, तो जैक्स इस बात को कहता है, वो इस चीज़ को क्रिटिसाइज करता है और वो क्रिटिसाइज करता है तब वो इस बात को कहता है कि ओरलैंडो तुम्हारी सबसे बड़ी जो भूल है वो है कि तुमने प्रेम किया है। क्लियर फ्रेंड्स? जैक्स कह रहा है किससे? ओरलैंडो से। और ये एक्ट थर्ड के सीन सेकंड से ली गई है। फ्रेंड्स देखिए, जनरली एक्ट और सीन एग्जाम में नहीं पूछे जाते, लेकिन फिर भी मैं यहाँ लिख देता हूँ ताकि आपको अगर ढूंढनी पड़े कोड टेक्स्ट में तो आपको आसानी बनी रहे। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। Then lay that sentence on me too my lord, I can't live without her. Then lay that sentence on me too my lord, my lord I can not live without her. कि मेरे स्वामी, मुझे भी ये सेंटेंस जो आपने इसको दिया है, किसको दिया है? जो सेंटेंस आपने रोजालिंड को दिया है वो सेंटेंस मुझे भी दे दो, वो आदेश मुझे भी दे दो, क्योंकि मैं रोजालिंड के बिना नहीं रह सकती। फ्रेंड्स इस बात को सीलिया कह रही है, जो सीलिया के फादर हैं ड्यूक फ्रेडरिक। ड्यूक फ्रेडरिक ने चूंकि उन्हें लग रहा था कि सीलिया की वैल्यू कम हो रही है रोजालिंड के कारण, तो वो एक दिन रोजालिंड को भी ऑर्डर दे देते हैं कि तुम्हें भी 24 घंटे के अंदर इस महल से बाहर निकल जाना है। तब इस सेंटेंस को लेके, इस ऑर्डर को लेके सीलिया अपने फादर से कह रही है कि पिताजी ये आदेश आप मुझे भी दे दो, क्योंकि मैं दीदी के बिना नहीं रह सकती, कि मैं रोजालिंड के बिना नहीं रह पाऊंगी। बात क्लियर फ्रेंड्स? तो ये सीलिया कह रही है अपनी, अपने फादर से और एक्ट फर्स्ट के सीन थर्ड से कोट ली गई है। और इस प्ले की बड़ी फेमस कोट अब मैं आपको एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। All the world's a stage and all the man and women merely players, they have their exits and their entrances. All the worlds, all the world's a stage. कि जो दुनिया है ये तो क्या है, एक स्टेज है। ये संसार तो एक रंगमंच है, एक नाटक का जो स्टेज होता है वो है। And all the women, man and women merely players, merely players. और यहाँ जो मैन और वीमेन है, यानी जो पुरुष और महिलाएं हैं, यहाँ तो क्या है, वो केवल प्लेयर्स हैं। क्लियर फ्रेंड्स, वो तो क्या है, केवल खिलाड़ी मात्र हैं। They have their exits and their entrances, and their entrances. और वो जो प्लेयर्स हैं यहाँ इस रंगमंच पे, इस स्टेज पे जो प्लेयर्स हैं, पुरुष और महिलाएं, उनका एग्जिट्स है और उनका एंट्रेंसेज है। मीन्स वो तो आते हैं, यहाँ भूमिका निभाते हैं और उसके बाद यहाँ से चले जाते हैं। कितनी गहरी सोच, कितनी डीप सेंस, कितनी प्यारी कोट कही है। और ये काम अगर कोई कर सकता है तो फ्रेंड्स वो केवल William Shakespeare ही कर सकते हैं। जैक्स कहता है इसको। और यहाँ ये कोट है, जस्ट ए मिनट फ्रेंड्स, यहाँ फर्स्ट एक्ट में नहीं है, ये सेकंड एक्ट के सीन सेकंड में है। तो जैक्स कह रहा है इस बात को, सेंस क्लियर हो गया आपको। और इसके बाद और दो प्यारी लाइन कहता है, वो मैंने इस कोट से चूंकि लेंदी हो रही थी हटा दी, एक नई कोट के रूप में लिख दी। And one man in his time plays many roles, his act being seven ages. And one man in his time plays many roles. और जो एक व्यक्ति होता है वो अपने समय में, अपने जीवन काल में बहुत सारे रोल प्ले करता है। कभी वो छोटा बच्चा होता है, कभी वो एक बेटा होता है, कभी वो एक हस्बैंड होता है, और कभी वो एक फादर होता है, कभी एक ग्रैंडफादर होता है। बहुत सारे रोल वो प्ले करता है, बहुत सारे रोल हमें दिए गए हैं। देने वाला ईश्वर है, हम आते हैं जन्म लेने के बाद इस स्टेज पे हमने वो रोल प्ले किया, कोई टीचर बन गया, कोई डॉक्टर बन गया, कोई बूचर बन गया, कोई शेफर्ड बन गया। तो सबके अलग-अलग रोल्स हैं जो ईश्वर ने हमें दिए हैं, और उन रोल्स को हम प्ले करने के बाद चले जाते हैं। कहाँ से आए थे, कहाँ चले गए, we don't know, nobody knows it. Clear friends? तो his acts being seven ages, और ये भी किसकी है कोट? जैक्स की ही लाइन है जो आगे मैंने एक अलग कोट लिख दी है। क्लियर है बात फ्रेंड्स? तो अब यहाँ एक चीज, एक क्वेश्चन बन जाता है कि वो सेवन एजेस यहाँ ये जो William Shakespeare ने बताई है कि वो सेवन रोल्स प्ले कर रहा है, वो कौन-कौन से नाम है, इसको हम आगे क्वेश्चंस में डिस्कस कर लेंगे, यहाँ डिस्कस नहीं करते। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए नोट कर सकते हैं आप फ्रेंड्स। अगली कोट हम डिस्कस करते हैं, time travels in diverse paces with diverse persons. Time travels in diverse paces, time travels with diverse paces. यहाँ जो वर्ड आया है फ्रेंड्स डाइवर्स, देखिए डाइवर क्या होता है, डाइव कहते हैं गोता लगाना, डाइवर होता है गोता लगाने वाला। लेकिन यहाँ ये जो वर्ड है ये डाइवर वो सेंस नहीं है, यहाँ इस डाइवर का मतलब है different. Clear? Different paces with diverse persons, diverse persons कि जो समय है, अब समझते हैं कोर्ट को कि जो समय है वो ट्रेवल करता है, वो चलता है डाइवर्स पेसेस, अलग-अलग गति से, और किसके साथ, अलग-अलग व्यक्तियों के साथ। यानी ओरलैंडो यहाँ कह रही है फ्रेंड्स, सॉरी ओरलैंडो नहीं, रोजालिंड कह रही है। किससे कह रही है? ओरलैंडो से कहती है। और लो-, रोजालिंड ओरलैंडो से कह रही है कि जो समय है वो अलग-अलग विभिन्न व्यक्तियों के साथ विभिन्न विभिन्न गतियों से चलता है। और आगे वो कहती है कि मैं यहाँ बता सकती हूँ कि किसके साथ वो तेज चलता है और किसके साथ वो धीमे चलता है। और यहाँ फ्रेंड्स एक चीज़ और बता दूँ, ये कई कोट्स हैं, ये जब, अ, रोजालिंड वो डिस्गाइज्ड है तब वो इस बात को कह रही है। और डिस्गाइज्ड वो क्या है, वो गनीमेड के रूप में डिस्गाइज है। तो अगर आपको कहीं लिखना है कोट किसकी है तो वहाँ हम जो डिस्गाइज नेम है वो नहीं लिखते, वहाँ हमें ओरिजिनल जो कैरेक्टर है उसका नाम हमें लर्न करना होता है और वही हमें लिखना होता है। तो यहाँ जो रोजालिंड है वो कहती है, कहती है क्या, वो कहता है, क्योंकि वो यहाँ गनीमीड के रूप में इस बात को कह रहा है। बात क्लियर हो गई। किससे कहता है वो रोजालिंड? वो ओरलैंडो से कहता है, रोजालिंड टू ओरलैंडो। और क्या कहता है, सेंस शायद, शायद क्लियर हुआ होगा फ्रेंड्स कि जो समय है वो विभिन्न विभिन्न व्यक्तियों के साथ विभिन्न विभिन्न गतियों से चलता है। क्लियर फ्रेंड्स? चलिए आगे बढ़ते हैं। ओ how bitter a thing it is to look into happiness through another man's eyes. Oh how bitter a thing it is a thing it is. अरे ये कितनी कड़वी बात है। क्लियर हुआ फ्रेंड्स, यही सेंस है इसका। To look into happiness, into happiness through another man's eyes. देखिए, सीलिया का और ओलिवर का कल विवाह होने वाला है और ऑरलैंडो कह रहा है रोजालिंड से कि विवाह हो रहा है, भाई का विवाह हो रहा है। अब बताइए, भाई का विवाह हो रहा है तो इंसान को खुश होना चाहिए कि दुखी होना चाहिए? खुश होना चाहिए कि चलो कल भाई की शादी है। लेकिन यहाँ नहीं हो रहा, यहाँ काम उल्टा हो रहा है। यहाँ ऑरलैंडो कह रहा है रोजालिंड से कि देखो कल मेरे भाई का विवाह होने वाला है, ओलिवर सीलिया से विवाह करने वाला है, और ये बात मेरे मन में दुख को बढ़ा देती है, ये मेरे दुख को बढ़ा देती है। क्यों दुख को बढ़ा देती है? क्योंकि मैं उन्हें सुखी होते हुए देख रहा हूँ, और क्योंकि मैं स्वयं दुखी हूँ, मैं उनको सुखी होते हुए देख रहा हूँ, तो ये बात मेरे दिल को दर्द देती है, मुझे बात मेरे दुख को बढ़ा देती है। तो मैं भी चाहता हूँ कि मेरा भी बहुत जल्दी ही विवाह हो जाए। क्लियर फ्रेंड्स, ऑरलैंडो कह रहा है किससे? रोजालिंड से। और फ्रेंड्स बस ये वही बात है, हमारे घर में लाइट चली गई हो और पड़ोसी के घर में रोशनी हो रही हो, पड़ोसी की लाइट आ रही हो, तो हम उस समय सबसे ज़्यादा दुखी होते हैं कि भाई सबकी चली गई तो सबकी भाग जानी चाहिए थी, लेकिन वो हमारी गई है, पड़ोसी के घर में क्यों रोशनी हो रही है, इसलिए हम दुखी होते हैं। क्लियर? तो हम अपने दुख से दुखी नहीं होते, कई बार हम दूसरे के सुख से दुखी होते हैं। और यही बात यहाँ William Shakespeare ऑरलैंडो, इसके ऑरलैंडो के माध्यम से कह रहे हैं, जो रोजालिंड को एड्रेस करते हुए इस बात को कहता है। क्लियर फ्रेंड्स? आगे एक बड़ी प्यारी कोट आती है कि beauty provoked travels thieves sooner than gold. Beauty provoked thieves sooner than gold. अब देखिए यहाँ मैटर क्या है, दोनों को जब सीलिया, जो रोजालिंड को एग्जाइल होना था, क्योंकि जो फ्रेडरिक ने ऑर्डर दिया, सीलिया भी उसके साथ चलती है, तो रोजालिंड यहाँ सीलिया से कह रही है टू सीलिया, और ये जो बात है फ्रेंड्स ये एक्ट फर्स्ट के सीन थर्ड में से ली गई है। तो रोजालिंड यहाँ सीलिया से कह रही है कि हम दोनों एक महिला के रूप में अगर जाएंगे, फॉरेस्ट ऑफ आर्डन में जाएंगे, तो ऑब्वियसली ये जो बड़ा एक खतरा होगा हमारे लिए, क्योंकि गार्डन में बहुत सारे थीव भी मिलेंगे हमें वहाँ फॉरेस्ट में, थीव्स मिलेंगे, तो क्यों ना ऐसा काम कर लो कि हम पुरुष के भेष में पुरुष के कपड़े पहन ले और तब हम जाएं। और तब वो कहती है क्योंकि जो ब्यूटी होती है वो थीव्स को सोने से अधिक आकर्षित करती है। मीन्स जो चोर हैं वो सोने की तरफ इतना आकर्षित नहीं होते जितना कि नारी सौंदर्य की तरफ होते हैं। बात क्लियर हो गई, सेंस क्लियर हो गया फ्रेंड्स। इस बात को कह रही है रोजलिंड, कह रही है वो सीलिया से कह रही है। Oh, how full of briars is this working day world. Oh, how full of briars. देखिए एक नया वर्ड आपको मिला है यहाँ, ब्रायर्स। ये ब्रायर्स शायद आपने ना सुना हो। Oh, how full of briars is this working day world. Is this working day world. और इस ब्रायर का मतलब होता है फ्रेंड्स थॉर्न्स। अब आप समझ गए होंगे, थॉर्न्स कहते हैं कांटों को। <clears throat> कि जो ये संसार है, वर्किंग डे वर्ल्ड मीन्स ये जो कॉमन, अ, ये वर्ल्ड है, ये जो साधारण संसार है, ये how full of briars means ये कितने कांटों से भरा हुआ है, कि ये संसार जिसमें हम रहते हैं वो कितने कांटों से भरा हुआ है। क्लियर फ्रेंड्स? और इस बात को कौन कह रहा है? इस बात को भी रोजलिंड कह रही है, सीलिया से कह रही है, बिल्कुल सेम एक्ट और सीन की ये कोट है। यानी रोजलिंड सीलिया से कहती है कि ये जो संसार है ये कितना कांटों भरा है। क्लियर फ्रेंड्स? कोट क्लियर हो रही है, समझ में आ रही होंगी आई होप। तो चलिए note down. Blow blow thou winter wind, thou art no so unkind as man's ingratitude. Blow blow thou winter wind, thou art not so unkind as man's ingratitude. ये फ्रेंड्स एक सॉन्ग है जो एमीन्स गाता है और एक्ट सेकंड के सीन सेवंथ से कोट ली गई है कि blow blow thou winter wind, कि अरे सर्दी की हवा, एक शरद ऋतु की हवा, ब्लो ब्लो मीन्स तुम बहती रहो। अरे जो सर्दी की हवा होती है फ्रेंड्स वो बड़ी क्रूअल होती है, वो ऐसा लगता है जैसे हमें वो हवा काट रही हो। तो क्या कहा जा रहा है, एमीन्स गीत गा रहा है कि अरे सर्दी की हवा तुम बहती रहो, thou art not so unkind, thou art not so unkind, कि तुम उतनी निर्दयी नहीं हो, कि तुम निर्दयी तो हो, तुम क्रूअल तो हो, लेकिन उतनी निर्दयी नहीं हो एज मैंस इनग्रेटिट्यूड।
जितना कि आदमी की कृतघ्नता। कृतघ्नता क्या कहते हैं फ्रेंड्स? एहसान फरामोशी। एक ऐसा व्यक्ति जो किसी के एहसान को नहीं मानता वो क्या कहलाता है, उसको हम क्या कहते हैं? इनग्रेटिट्यूड कहते हैं। तो एमीन्स कहता है, कहता है कि मुझे, अ, जो सर्दी की हवा है तुम मुझे च-, तुम बहती रहो, तुम मुझे इतनी क्रूअल नहीं दिखती हो, तुम उतनी क्रूअल नहीं हो जितनी क्रूअल एक मानव जाति की कृतज्ञता होती है। एमीन्स कह रहा है, Amiens song. Clear friends? Act second के सीन सेवन्थ में कोट क्लियर हुई, मजा आ रहा हो पढ़ने में कोट्स को। The fool doth think he is wise, the fool doth think he is wise, कि जो एक मूर्ख व्यक्ति होता है वो अपने आप को क्या समझता है? दैट ही इज वाइज। कि जो मूर्ख व्यक्ति है वो अपने आप को बड़ा बुद्धि, बुद्धिमान समझता है, बड़ा विद्वान समझता है। But a wise man knows himself to be a fool, but a wise man knows himself to be a fool. लेकिन जो एक बुद्धिमान व्यक्ति होता है वो ये समझता है कि तू मूर्ख है। क्लियर फ्रेंड्स? देखिए एक्चुअल में क्या होता है, जो व्यक्ति, एक कहावत भी है English में, little knowledge is a dangerous thing, नीम हकीम खतरे जान, कि जो थोड़ा ज्ञान होता है वो बड़ी डेंजरस थिंग होती है। और बस वही व्यक्ति जो होता है, यानी जो मूर्ख होता है, उसको थोड़ा सा ज्ञान मिल जाए वो अपने आप को क्या समझने लगता है, वो सबसे बड़ा बुद्धिमान अपने आप को समझने लगता है। लेकिन वास्तव में जो बुद्धिमान व्यक्ति होता है वो अपने आप को मूर्ख समझता है। क्यों समझता है? उसे लगता है कि अभी बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारा ज्ञान है जो तुझे लेना है। क्लियर फ्रेंड्स? तो बड़ी प्यारी कोट है। टच स्टोन कहता है, विलियम्स से कहता है, टच स्टोन टू William. और ये फ्रेंड्स एक्ट फिफ्थ से है, सीन का मुझे ध्यान नहीं आ रहा कौन से सीन से है, एक्ट फिफ्थ से कोट ली गई है। क्लियर? आई प्रे यू, मैं तुमसे प्रार्थना करता हूँ, do not fall in love with me. I pray you fall in love with me. I pray you do not fall in love with me, for I am falser than vows made in wine.
Falser than vows made in wine. अब देखिए कितनी गहरी बात यहाँ कह दी फ्रेंड्स। एक्चुअल में ये जो लाइन है ये कौन कहता है? ये रोजालिंड कहती है जो डिस्गाइज में, यानी जो गनीमेड है वो इस बात को कहता है। क्लियर? और किससे कहता है? फीबे से। देखिए जो फीबे है, फीबे से रोजालिंड कह रही है, यानी कहता है, कहती है। अब गनीमेड अगर समझे इसको तो कहता है, रोजालिंड समझे तो कहती है। तो ये कह रहे, ये रोजालिंड कह रही है फीबे से कि तुम मुझसे प्रेम मत करो। क्लियर फ्रेंड्स? क्योंकि मैं एक जो शराबी होता है उस शराबी की कस्मों से भी मैं झूठा व्यक्ति हूँ, और इसके अलावा मैं तुम्हें पसंद भी नहीं करता हूँ। क्लियर फ्रेंड्स, बात समझ में आ गई? तो फीबे से कहता है, कौन कहता है? ये गनीमेड कहता है। जो रोजालिंड है वास्तव में वो गनीमेड है, वो कहता है कि तुम मुझसे प्रेम मत करो क्योंकि मैं तो जो शराबी होता है, जो वोज होती है, कस्में होती है मेड इन वाइन, शराब पीने के बाद खाई जाती है, मैं तो उन कस्मों से भी अधिक झूठा व्यक्ति हूँ। क्लियर फ्रेंड्स? और आगे एक बड़ी प्यारी कोट आती है कि love is merely a madness, love is merely a madness, कि जो प्रेम होता है वो तो क्या होता है, वो एक पागलपन है, इसके अलावा कुछ नहीं है। ये रोजालिंड कहती है, ऑरलैंडो से कहती है। <clears throat> बात क्लियर हुई friends? Love is merely a madness. और वो आगे इसमें और दो लाइन में कह देती है कि जो एक पागल व्यक्ति है, कि लव तो जो है प्रेम है वो तो पागलपन होता है, और जो एक पागल व्यक्ति है यानी जो प्रेमी होता है उसका इलाज उस तरह किया जाता है जैसे एक पागल व्यक्ति का किया जाता है, उसको एक अंधेरी कोठरी में बंद करके उस पर कोड़े लगाए जाते हैं। आगे की दो लाइन में कहा जाता है फ्रेंड्स कि जैसे एक पागल व्यक्ति को अंधेरी कोठरी में बंद करके कोड़े लगाए जाते हैं, वही हाल प्रेमी के साथ किया जाना चाहिए। क्लियर? तो चलिए फ्रेंड्स नोट कर लेते हैं। अब फ्रेंड्स इस कॉमेडी की बात हो रही है तो लव कोट्स भी इसमें बहुत ज़्यादा होंगी। और फ्रेंड्स एक चीज़ और बता दूं, William हैजलिट रहे हैं। William हैजलिट ने तो यहाँ तक कह दिया कि जो ये प्ले है As You Like It, ये तो आधा प्ले कोट्स का बन पड़ा है। मीन्स कि सबसे ज़्यादा कोटेशन भरी हुई है, हर लाइन अगर वो कोई कोट है तो वो As You Like It की है। किसने कहा फ्रेंड्स? William हैजलिट ने कहा। और फ्रेंड्स हाँ, इस कोट को पढ़ाने के चक्कर में आ, बस भूल ही गया था कि हमारी फैमिली जो है वो टेन के हो गई है, और इस सब का क्रेडिट आपको जाता है। Million Minds की ओर से आपको दिल से Many many thanks. आपने जो प्रेम बनाए रखा है, जो आपकी फेथ बनी रही है चैनल पर, जो ऑथेंटिक मटेरियल आपको मिल रहा है वो फ्रेंड्स मिलता रहेगा, आई प्रॉमिस यू। तो चलिए एक और कोट कह देते हैं, love quote, we that are true lovers, कि हम जो सच्चे प्रेमी होते हैं, रन इनटू स्ट्रेंज केपर्स। चलिए पहले लिख देता हूं फिर एक्सप्लेन करते हैं। We that are true lovers, कि हम जो सच्चे प्रेमी होते हैं, रन इनटू स्ट्रेंज केपर्स। और ये जो वर्ड है फ्रेंड्स केपर्स, ये आपके लिए बिल्कुल नया है। देखिए केपर्स का जो मतलब होता है वो होता है ट्रिक्स। अब आप समझ गए होंगे कि जो प्रेमी होते हैं, प्रेमी तो पागल होते हैं फ्रेंड्स, अभी कहा William Shakespeare ने। और आगे ये कह दिया कि जो प्रेमी होते हैं वो मूर्खतापूर्ण काम करते हैं, वो बहुत सारी ट्रिक्स लगाते रहते हैं, किससे? प्रेमिका से मिलने के लिए। क्लियर फ्रेंड्स? तो यहाँ ये टचस्टोन कहता है, रोजालिंड से कहता है कि जो सच्चे प्रेमी होते हैं वो तो पाग-, प्यार में कैसे कैसे मूर्खतापूर्ण काम करते हैं। और आगे कहता है कि प्रकृति में हर वस्तु नासवान है और व्यक्ति प्रेम में हर मूर्खतापूर्ण काम करता रहता है। क्लियर फ्रेंड्स? टचस्टोन कह रहा है रोजालिंड से। सेंस क्लियर हो गया। देखिए जो डिफिकल्ट वर्ड्स आते हैं इनको भी आप लर्न कर लें, दोनों काम होंगे, कोट भी समझ में आएगी और आपकी जो वोकैब है वो भी बढ़ेगी। Most friendship is feigning, most loving merely folly. Most friendship is feigning, कि जो फ्रेंडशिप होती है, जो अधिकतर, मोस्ट फ्रेंडशिप मीन्स अधिकतर जो मित्रता होती है, इज फेनिंग। और ये फेन जानते हैं क्या फ्रेंड्स? देखिए फेन जो होता है इसको कहते हैं हम फॉल्स, यानी जो पाखंड होता है उसको हम फेनिंग कहते हैं। मोस्ट लविंग मियरली फोली, और जो लविंग होता है, जो प्रेम होता है, अधिकतर जो प्रेम होता है वो क्या होता है फ्रेंड्स? वो फोली होती है। फोली कहते हैं मूर्खता को। अधिकतर जो मित्रता होती है वो दिखावटी होती है, वो फॉल्स होती है। क्लियर? और जो अधिकतर प्रेम होता है वो क्या होता है? वो मूर्खता होता है।
बात समझ में आई? आर के नारायण ने भी इस बात को कहा है कि प्रेम कुछ नहीं है, ये तो एक मियर अफेक्शन होता है और कुछ नहीं है इस बात को। तो फ्रेंड्स यहाँ Shakespeare कह रहे हैं कि जो फ्रेंडशिप है वो तो एक पाखंड है, वो तो फॉल्स होती है, और जो लव होता है वो एक फॉली होती है, वो एक मूर्खता होती है। और ये क्या है फ्रेंड्स, ये एक एमीन्स है यहाँ कैरेक्टर, एमीन्स का एक सॉन्ग है, एमीन्स सॉन्ग। और ये जो सॉन्ग है फ्रेंड्स, ये एक्चुअल में जो सॉन्ग रहा है एक blow blow thou winter wind, ठीक, अभी हमने पीछे डिस्कस किया था, तो ये लाइन उसी सॉन्ग के अंदर आती है। क्लियर? तो अलग एक कोट बन पड़ी है तो इसलिए इसको यहाँ अलग डिस्कस कर लिया। एक और बड़ा प्यारा सॉन्ग है जो अमीन्स गाता है, under the green wood tree, under the green wood tree. और चलिए फ्रेंड्स आज का क्वेश्चन भी आपसे पूछ लेता हूं। ये जो under the green wood tree है ये एक नॉवल का भी टाइटल है, वो नॉवल आपको बताना है, उस नॉवल को किसने लिखा है। क्लियर फ्रेंड्स? तो कमेंट करके आप जरूर बताइएगा, और अगर नहीं पता है तो गूगल भी कर सकते हैं। Under the green wood tree who loves to lie with me, ये इसकी अगली लाइन है। बस पहली लाइन ही इंपॉर्टेंट है, अगर आगे तो कुछ नहीं है। आगे कह रहा है and turn his merry note unto the sweet birds throat. ये एमीन्स गा रहा है और वो कह रहा है, क्या कह रहा है फ्रेंड्स, कि जो कोई भी मेरे साथ, देखिए सेकंड लाइन से, who loves to lie with me, कि जो कोई भी मेरे साथ इस हरे भरे जंगल में व्यतीत करना, जीवन व्यतीत करना चाहता हो, जो चिड़िया है चिड़ियों के गीतों में और पेड़ों की छाया में अगर कोई व्यतीत करना चाहता है तो वो मेरे साथ आ जाए। वो समय अगर व्यतीत करना चाहता है कोई इस प्राकृतिक माहौल में तो वो मेरे साथ आ जाए। बात क्लियर फ्रेंड्स, समझ में आ गई? पहली लाइन आप मेन चीज लर्न कर लीजिए, पहली से ही आपको वहाँ पता लग जाएगा और जनरली पहली ही पूछी जाएगी। लेकिन कमेंट करके मुझे ज़रूर बता दें ये किसका नॉवल है। Do you not know I am a woman, do you not know I am a woman, क्या तुम्हें नहीं पता कि मैं एक महिला हूं? When I think I must speak, और यहाँ जो क्वेश्चन कर रही है, क्या तुम नहीं जानते कि मैं एक महिला हूँ? और when I think I must speak, तो जो भी मेरे, जो भी मैं सोचती हूँ वो मैं बोल देती हूँ। क्लियर फ्रेंड्स, यहाँ रोजालिंड कह रही है सीलिया से, रोजालिंड टू सीलिया क्या कहती है कि तुम्हें पता होना चाहिए कि मैं एक महिला हूं और इस कारण जो भी मेरे मन में विचार आता है मैं वो कह देती हूं। क्लियर फ्रेंड्स कोट्स? तो चलिए नोट डाउन और यू मे टेक स्क्रीनशॉट। चलिए फ्रेंड्स, एक और लव कोट आती है कि the sight of lovers feed those in love. The sight of lovers feed those in love. देखिए है क्या, कहने का मतलब क्या है इस बात को, फीड, जो फीड है, फीड में ही ई टी एच लगा दिया है William Shakespeare ने यहाँ, फीड, और फूड से वर्ड बनता है फीड। फूड का मतलब होता है भोजन और फीड का मतलब होता है भोजन कराना। क्लियर फ्रेंड्स? तो साइट ऑफ लवर्स कि जो प्रणय निवेदन होता है, जो लवर्स होते हैं, लवर्स को प्रणय निवेदन करते हुए देखना वो एक भोजन होता है किनके लिए, हु आर इन लव, जो प्रेम में होते हैं। मीन्स लोगों को, प्रेमियों को प्रणय निवेदन करते हुए देखना, जो ऐसे लोग जो स्वयं प्रेम में होते हैं, होते हैं उनके लिए आनंददायी होता है। क्लियर फ्रेंड्स? रोजालिंड कहती है और किससे कहती है, कोरिन से। बात क्लियर है फ्रेंड्स? तो चलिए, Though I look old, yet I am strong and lusty. Though I look old, कि यद्यपि मैं बूढ़ा दिखाई देता हूं, और बूढ़ा कैरेक्टर कौन था फ्रेंड्स, आप समझ रहे होंगे मैं किसकी बात कर रहा हूं। Yet I am strong and lusty, and lusty, कि यद्यपि मैं बूढ़ा दिखाई दे रहा हूं, मैं देखने में बूढ़ा लग रहा हूं, फिर भी मैं स्ट्रांग हूं, और वास्तव में मैं स्ट्रांग हूं, हष्ट-पुष्ट हूं, एंड लस्टी। और लस्टी कहते हैं फ्रेंड्स कामुक। क्लियर फ्रेंड्स, कि मैं देखने में तो बूढ़ा दिख रहा हूं, लेकिन वास्तव में मैं हष्ट-पुष्ट हूं, मैं स्ट्रांग हूं और लस्टी हूं। और आगे ये कैरेक्टर कहता है कि मैंने अपनी जवानी में कभी भी जो शराब है उसको मैंने हाथ तक नहीं लगाया, मैंने कभी जीवन में अपने शराब नहीं पी, इसलिए मैं देखने में बूढ़ा लग सकता हूं, लेकिन मैं स्ट्रांग हूं और लस्टी हूं। ओल्ड एडम कह रहा है ऑरलैंडो से।
Clear friends, Adam जानते हैं तो बस एडम की कोट है, एक ओल्ड मैन है यहाँ। Sweet are the uses of adversity, sweet are the uses of adversity. कि जो एडवर्सिटी होती है, देखिए एडवर्सिटी कहते हैं विपत्ति को, मुसीबत को, कि जो मुसीबत होती है उसमें क्या होता है, जो उससे अनुभव हमें मिलते हैं वो बड़े मीठे होते हैं। क्लियर? जब हम मुसीबत में होते हैं, परेशानी में होते हैं, तो फ्रेंड्स हमें जो सीख मिलती है वो सबसे सुखद सीख होती है। वो सबसे अच्छी सीख अगर हमें मिलती है तो वो तब मिलती है जब हम एडवर्सिटी में होते हैं। और पीवी शैले ने एक बात और कही है कि हमारे जो स्वीटेस्ट सॉन्ग्स होते हैं वो होते हैं जो हमारी सैडेस्ट फीलिंग्स को बताते हैं। बस उसी से मिलती जुलती ये कोट है। तो यहाँ like the toad ugly and venomous, toad ugly and venomous. Venom कहते हैं फ्रेंड्स पॉइजन को, जहर को। वेनमस मीन्स जहर के जैसा। Clear? Wears yet a precious jewel in his head, wears yet a precious jewel in his head. कि देखिए यहाँ क्या कितनी प्यारी बात कह दी कि जो दुर्भाग्य है उससे जो हमें अनुभव मिलते हैं वो सबसे सुखद सीख देते हैं। जो एक टोड होता है, टोड क्या होता है फ्रेंड्स, जैसे मेंढक होता है फ्रॉग, उसी की जाति का एक दूसरा जीव होता है, उसी के जैसा होता है टोड। तो एक टोड देखने में बड़ा भद्दा सा लगता है, गंदा सा लगता है। तो टोड की तरह अगली होते हैं और वनमस होते हैं, मीन्स जो भद्दे होते हैं और जहर से बुझे हुए होते हैं, लेकिन उनके माथे पर, उनके सर पर एक प्रीसियस ज्वेल लगा होता है। क्लियर फ्रेंड्स? जिनके सर में एक मूल्यवान मणि होती है, आप ऐसे समझ सकते हैं। तो सेंस क्लियर हो गया, बात समझ में आ गई। ड्यूक सीनियर कह रहा है और किससे कह रहा है, वो अपने साथियों से कह रहा है इस बात को। Clear friends? To his companions. और फॉरेस्ट ऑफ आर्डन में वो इस बात को कहता है, Thus man may grow wiser every day.
कि यद्यपि जो मानव है, यद्यपि जो व्यक्ति है वो दिन प्रतिदिन वाइजर होते जा रहे हैं, मीन्स वो दिन प्रतिदिन एक बुद्धिमान व्यक्ति होते जा रहे हैं, वो बुद्धि से बढ़ते जा रहे हैं। Clear? It is first time that ever I heard, this is first time that I ever heard कि जो व्यक्ति हैं वो दिन प्रतिदिन बुद्धिमान होते जा रहे हैं, और ये पहली बार है जब मैंने सुना है breaking of ribs was sport of ladies, sport of ladies. अब देखिए कौन कहता है इस बात को फ्रेंड्स, टच स्टोन कह रहा है ला ला बा से, और वो क्या कह रहा है, वो कह रहा है मैं जानता हूँ, मुझे पता है कि जो व्यक्ति हैं वो बुद्धिमान होते जा रहे हैं, लेकिन पसलियों को तोड़ना महिलाओं का मनोरंजन होता है, वो तो मैं पहली बार ही यहाँ देख रहा हूँ। एक्चुअल में फ्रेंड्स ये कोट जब कही गई है तो दो कैरेक्टर लड़ रहे हैं, एक तरफ चार्ल्स है और दूसरी तरफ ओरलैंडो है, दोनों ही कुश्ती कर रहे हैं, और कुश्ती कर रहे हैं तो हड्डी भी टूट रही है, और हड्डी टूट रही है उस कुश्ती के दृश्य में क्या है, महिलाएं हैं वो बड़ी ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही हैं, बड़ी खुश हो रही हैं। तब यहाँ, तब ये कहता है कैरेक्टर टच स्टोन इस बात को कहता है कि मुझे तो अब लगता है कि मानव बुद्धिमान होने के साथ साथ जो महिलाएं हैं, महिलाओं का जो मनोरंजन है वो किसी की हड्डी टूटना भी मनो-, महिलाओं का मनोरंजन होता है। क्लियर बात फ्रेंड्स? तो चलिए, बहुत लेंदी शायद लेक्चर हो गया होगा, मुझे लगता है 40 या 45 मिनट्स के आसपास हो गया होगा। तो चलिए फ्रेंड्स आज का लेक्चर यहीं फिनिश करते हैं। और हाँ, जितनी भी प्ले में इंपॉर्टेंट कोट्स थी वो सब मैंने आप आज के लेक्चर में आपको दे दी है। फ्रेंड्स आई होप ये आप इंजॉय भी कर रहे होंगे। चलिए फ्रेंड्स, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को friends like share and subscribe कर दें, और मिलते हैं ने-, नेक्स्ट लेक्चर में। Now thanks for watching this video. Hello friends, हम सीख रहे हैं as you like it a play by William Shakespeare. Friends, इस प्ले की हम इंपॉर्टेंट कोट्स डिस्कस कर चुके हैं पिछले लेक्चर में, और आज के लेक्चर में हम डिस्कस करने जा रहे हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। फ्रेंड्स, सारे क्वेश्चंस मैं आपको पॉइंट वाइज दूंगा और ये लेक्चर बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है, लेक्चर को बड़े ध्यान से देखिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, लेट्स स्टार्ट। देखिए, रोजालिंड है एक कैरेक्टर जो ओरलैंडो को एक गिफ्ट देती है, और वो गिफ्ट क्या है, वो है फ्रेंड्स उसका नेकलेस। क्लियर फ्रेंड्स?
necklace. Celia जब रोजालिंड के साथ फॉरेस्ट ऑफ आर्डन में जाना चाहती है तो सीलिया कहती है कि हमें डिस्गाइज्ड हो जाना चाहिए ट्रेवलिंग के दौरान, क्योंकि अगर हम रिच क्लोथ्स पहने हुए होंगे तो हम अनसेफ होंगे और इसी के साथ साथ हम नहीं चाहते कि हम डिटेक्ट कर लिए जाएं, हमें ये लोग ये जाने या कोई थीफ हमें ये जाने कि हम जो है ड्यूक की फैमिली से हैं। तो इसलिए सीलिया के सजेशन पर दोनों लोग डिस्गाइज्ड होते हैं। कौन-कौन? Celia and Rosalind. Clear friends, किस रूप में डिस्गाइज्ड होते हैं वो हम पढ़ चुके हैं। तो Celia wanted to be disguised because travelling will be unsafe in rich clothes. She did not want to be detected. Clear friends, ये बात तो थी ही, लेकिन इसी के साथ साथ वो ये भी कहती है कि ताकि हमें पहचाना ना जाए। देखिए ओलिवर था, ओलिवर जो तीन भाई थे, ओलिवर ने अपने फादर से प्रॉमिस किया था। क्या प्रॉमिस किया था? कि उसके जो भाई हैं उनको वो पढ़ाएगा। लेकिन ओलिवर ओरलैंडो को, ओरलैंडो के प्रति वो पक्षपात करता है और उसको पढ़ाने के लिए स्कूल नहीं भेजता। क्लियर फ्रेंड्स, तो Oliver promised his father that he would educate his brother properly. That he would properly. Point clear हुआ फ्रेंड्स? क्वेश्चन भी क्लियर हुआ किस तरह से आ सकता है। एक ओल्ड सर्वेंट है और उसका नाम है एडम। एडम ऑरलैंडो को जितनी भी उसके पास सेविंग्स होती हैं उन सारी सेविंग्स को एडम, अ, एडम ऑरलैंडो को ऑफर कर देता है। Clear friends? All his savings and service to Orlando, क्योंकि ऑरलैंडो जब एग्जाइल होता है, जब वो जंगल में जाता है, तो एडम उसको वहाँ भी फॉलो करता है। क्लियर है फ्रेंड्स? जैसे ही दोनों फॉरेस्ट ऑफ आर्डन में चले जाते हैं तो ड्यूक और उसके जो आदमी हैं उनको देख के जो ऑरलैंडो है, ऑरलैंडो क्या करता है, वो अपनी जो तलवार है उसको निकाल लेता है और उनसे भोजन की मांग करता है। क्यों करता है? क्योंकि जो उसका सेवक था एडम, ये बूढ़ा था, भूख प्यास से पीड़ित था, तो जब ये बहुत भूखा होता है तब ऑरलैंडो कहता है कि चलो मैं खाने का अरेंजमेंट करके लाता हूँ, और उसे मिल जाते हैं ड्यूक और उसके आदमी। क्लियर? तो ये नंगी तलवार लेके जाता है, उनसे भोजन की डिमांड करता है और फिर भोजन लेके आता है। On seeing the Duke and his men in the forest, तो यहाँ जो फॉरेस्ट की बात हो रही है वो हो रही है फ्रेंड्स फॉरेस्ट ऑफ आर्डन की बात। क्लियर फ्रेंड्स? तो ऑरलैंडो ड्रू हिज सोर्ड, और ड्रू क्या फ्रेंड्स, ड्राज हिज सोर्ड, जो कि प्रेजेंट टेंस में हम कह रहे हैं, वो अपनी सोर्ड निकालता है and demands food. Point clear हो गया? तो चलिए फ्रेंड्स नोट कर लेते हैं। Orlando finds Ganymede similar to Rosalind. Orlando को जो रोजालिंड है, रोजालिंड के समान उसे गनीमेड दिखाई देती है, और वो जो दिखाई देती है वो ग्रेसफुलनेस और अपीयरेंस दोनों में ही गनीमेड ऑरलैंडो को, अ, रोजालिंड के सिमिलर लगती है। क्लियर फ्रेंड्स? तो Orlando finds Ganymede similar to Rosalind और सिमिलर तो लगती है, लेकिन किस चीज़ में सिमिलर लगती है ये क्वेश्चन सबसे पूछा जा सकता है। In gracefulness and appearance, gracefulness and appearance. बात क्लियर हो गई फ्रेंड्स? तो चलिए अपीयरेंस ए होना चाहिए यहाँ। चलिए देखिए, जो गनीमेड है वो बनावट करता है, किसकी बनावट करता है? वो रोजालिंड की बनावट करता है। और उसमें वो कह, ये कह, कहता है कि मैं जो ओरलैंडो तुम्हारा जो प्रेम है रोजालिंड के प्रति उसको मैं ठीक कर दूंगा। क्लियर फ्रेंड्स? तो क्वेश्चन बन जाता है क्या, by feigning to act like Rosalind, कि रोजालिंड की तरह से दिखावा करके जो गनीमेड है, Ganymede proposes to cure Orlando's love for Rosalind, proposes to cure Orlando's love for Rosalind. Point clear हो गया फ्रेंड्स, बात समझ में आ रही है? ओरलैंडो एक्सप्रेस करता है अपना जो प्रेम है वो रोजालिंड के प्रति। कैसे एक्सप्रेस करता है कि वो जो नाम है वो पेड़ों पर लिखता है, पेड़ों पे पोएम्स लिख के वो टंगाता है, और इवन जो स्टेम्स हैं पेड़ों के, पेड़ों की जो छाल है, तने हैं, उन पे वो अपनी जो बिलविड है उसका नाम लिखता रहता है। क्लियर फ्रेंड्स? तो Orlando expresses his love for Rosalind कि ओरलैंडो रोजालिंड के प्रति जो प्रेम प्रकट कर रहा है by carving his her name on the trees on the trees. बात क्लियर हो गई फ्रेंड्स? देखिए एक कैरेक्टर है ओलिवर, जिसने मारने की कोशिश की अपने भाई को, ओरलैंडो को, लेकिन वो इस कोशिश में तो सफल नहीं हुआ। ओरलैंडो इसका उलट करता है, वो अपने भाई ओलिवर को बचाता है। और किस किस चीज़ से बचाता है? तो Oliver's life was threatened by snake and lioness. Oliver's life threatened by snake and lioness. तो उसको थ्रेट था, क्या थ्रेट था उसकी ओलिवर की लाइफ को? स्नेक एंड लॉयनस। तो दोनों से ही जान को खतरा था और जो ओरलैंडो है वो ओलिवर की लाइफ को स्नेक से बचाता है और इवन लॉयनस से बचाता है। बात क्लियर फ्रेंड्स? अपने भाई को बचाने के दौरान जो लाइनस है, लाइनस ने ओरलैंडो की जो आर्म है उसको घायल कर दिया। तो the lioness has wounded Orlando's arm. Orlando's arm. बात क्लियर हो गई फ्रेंड्स? क्योंकि अब लॉयनस से बचा रहा है तो कहीं ना कहीं जख्मी तो होना ही है इंसान। अब ओरलैंडो क्या करता है, जख्मी तो हो जाता है लेकिन वो उस लॉयनस को मार देता है। लॉयनस को मारने के दौरान जो ओलिवर है, ओलिवर उसका आभारी हो जाता है और उसको अपने जो उसने काम किया था उस पर वो रिपेंटेंट होता है, वो अब पछताता है। क्लियर फ्रेंड्स? तो Orlando's slaying of the lioness, Orlando's slaying of the lioness, slay, यहाँ एक वर्ड है फ्रेंड्स स्ले। स्ले का मतलब होता है हत्या करना या मार देना। क्लियर फ्रेंड्स? तो slaying of the lioness made Oliver feel grateful. उससे ओलिवर क्या हो जाता है फ्रेंड्स? ग्रेटफुल हो जाता है एंड रिपेंटेंट।
और उसे पछतावा होता है। पॉइंट क्लियर हो रहा है फ्रेंड्स? वो जो इंजरी है उसके बारे में जब ओरलैंडो की इंजरी का जब पता लगता है गनीमेड को, यानी जो उसकी बिलविड है, क्लियर फ्रेंड्स, तो जब पता लगता है तो पता लगने के बाद वो जो गनीमेड है वो फेंटेड हो जाता है, मीन्स मूर्छित हो जाता है। On hearing about Orlando's injury, Orlando's injury, Ganymede becomes fainted. Clear हो गया फ्रेंड्स? एक कैरेक्टर है और वो कैरेक्टर है ओलिवर। ओलिवर डिसाइड कर लेता है कि वो शादी करेगा, किससे करेगा, एलिना से शादी करेगा। और शादी करने के बाद वो कहीं अपने राज्य में नहीं जाएगा, बल्कि वो इस जंगल में ही रहेगा। क्लियर फ्रेंड्स? तो Oliver has decided to marry Aliena. और अलीना कौन है फ्रेंड्स? ये है Celia in disguise and live in the forest. अब देखिए यहाँ दोनों बहनें डिस्गाइज होती है और जो यहाँ रोजालिंड है वो डिस्गाइज होती है गनीमेड के रूप में, लेकिन उसकी जो बहन है सीलिया वो डिस्गाइज होती है एलिना के रूप में। और इसका मतलब क्या है फ्रेंड्स, वो दोनों ही पुरुष वेश में नहीं होती, एक तो शेफर्ड का वेश बना लेती है, कौन, जो रोजालिंड है, और वो वेश बनाने के बाद क्या बन जाती है, वो बन जाती है गनीमेड। और जो शेफर्डस है, शेफर्डस का वेश बना लेती है सीलिया और वो बन जाती है अलीना। क्लियर, बात समझ में आ गई? यस। अब, अ, लास्ट में प्ले के जो फ्रेडरिक है, फ्रेडरिक का हार्ट जो है वो चेंज हो जाता है और चेंज होने का जो क्रेडिट जाता है वो जाता है एन ओल्ड हर्मिट। एक बूढ़ा हर्मिट मिलता है और उसकी बातें सुन के जो फ्रेडरिक है उसका हार्ट चेंज हो जाता है।
Frederick's heart was transformed by an old hermit. Point clear हुए फ्रेंड्स? तो चलिए नोट कर लेते हैं। फ्रेंड्स, जो यहाँ हीरो और हीरोइन है इस प्ले में, यानी ओरलैंडो एंड रोजालिंड, क्वेश्चन बनता है कि उनकी पहली मुलाकात कहाँ होती है। तो आंसर इसका क्या है? Orlando and Rosalind meets at a wrestling match first time. जब रेसलिंग हो रही थी, चार्ल्स के साथ लड़ाई हो रही थी, ओरलैंडो की कुश्ती हो रही थी, तब फर्स्ट टाइम रोजालिंड ओरलैंडो को देखती है। और उस मैच में विनर कौन रहा था फ्रेंड्स? चलिए आप सोचिए, तब तक मैं क्वेश्चन लिख देता हूँ। Orlando and Rosalind meets at a wrestling match first time. पता लगा कौन यहाँ विनर रहा? विनर रहा था फ्रेंड्स ओरलैंडो। क्लियर? उसने चार्ल्स को हरा दिया था। ड्यूक फ्रेडरिक वो ओरलैंडो को डिसलाइक करता है। क्यों डिस्गाइज करता है? क्योंकि इनके जो फादर हैं दोनों के, वो एनिमीज थे, वो दुश्मन थे, इसलिए फ्रेडरिक ओरलैंडो को डिसलाइक करता है। Clear friends? Duke Frederick dislikes Orlando because their fathers were enemies. Point clear हो गया फ्रेंड्स। जब ओरलैंडो और एडम दोनों फॉरेस्ट पहुंचते हैं तो बहुत भूख से पीड़ित हो जाता है। कौन भूख से पीड़ित होता है? वो पीड़ित होता है फ्रेंड्स एडम। क्लियर? एडम कहता है कि मैं तो भूख से मरा जा रहा हूँ, मुझे जल्दी से तुम कोई खाने का प्रबंध करो। तो लिख लेते हैं क्वेश्चन को। When Audrey, when Orlando and Adam reach the forest of Arden, Adam will die because of hunger. Clear हो गया फ्रेंड्स? देखिए यहाँ केवल भूख की बात हुई है। क्लियर? जो सिल्वियस है और एक दूसरा कैरेक्टर है फीबे। सिल्वियस कहता है फीबे से कहता है कि फीबे तुम्हारी जो आईज है वो तो इस इतनी स्क्रॉनफुल है कि वो मेरा मर्डर कर देंगी। क्लियर फ्रेंड्स? कौन कह रहा है? सिल्वियस कह रहा है। किससे कह रहा है? फीबे से। तो सिल्वियस सेज फीबे, और ये दोनों ही क्या है कैरेक्टर? ये जो कैरेक्टर है ये है friends shepherd. Clear friends? Eyes are so scornful that they will murder him. Point clear हो गया। रोजालिंड कहती है, किससे कहती है? फीबे से, कि उसे लकी फील होना चाहिए क्योंकि उसके कुरूप होने के बाद भी जो सिल्वियस है वो उसको प्रेम करता है। बात क्लियर है friends? Rosalind says that Phoebe should feel lucky because Silvius loves her in spite of her ugliness. Clear friends कि वो अगली है फिर भी वो, अ, जो सिल्वियस है वो उसे प्रेम करता है। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए नोट कर लेते हैं।
फ्रेंड्स, जो रोलैंड डी बॉयज है, रोलैंड डी बॉयज की डेथ के बाद उनकी जो संपत्ति है उसका राइट किसको चला जाता है? वो जाता है फ्रेंड्स एक्चुअल में जो एल्डेस्ट यहाँ डॉटर, एल्डेस्ट जो सन होता है, मीन सबसे बड़ा जो बेटा होता है, उसको संपत्ति का अधिकार चला जाता है और वो है friends Oliver. After the death of Roland de Boys, his property goes to Oliver. Clear friends? और प्रॉपर्टी क्या, the right of his property goes to Oliver. कुछ शब्दों की कटौती कर दी मैंने यहाँ। फ्रेंड्स, फ्रेड जो ड्यूक फ्रेडरिक था उसका प्लान था कि एडम पर वो सेना लेके जंगल जाता है, फॉरेस्ट ऑफ आर्डन में वो जाता है चढ़ाई करने के लिए, उसको वहाँ बर्बाद करने के लिए, लेकिन वो वहाँ इस प्लान को छोड़ देता है, त्याग देता है। क्यों त्याग देता है? इसका क्रेडिट जाता है एक हर्मिट को, एक हर्मिट उसको मिलता है और हर्मिट के बाद उसका जो हार्ट है वो ड्यूक फ्रेडरिक का चेंज हो जाता है। बात क्लियर हो गई फ्रेंड्स? तो क्वेश्चन यहाँ बन जाएगा, काफ़ी लेंदी हो रहा है यहाँ, तो मैंने इसको आपको ओरली बता दिया। देखिए जो टच स्टोन है, जब सीलिया और रोजालिंड एग्जाइल होती हैं, वो जंगल जाती हैं, तो जो टच स्टोन है वो उनको अकम्पनी करता है, वो उनके साथ चलता है। क्यों चलता है? Purpose of security. तो Touchstone accompanies Celia and Rosalind to the forest. Point clear हो गया फ्रेंड्स? जो फीबे है यहाँ, फीबे प्रेम करने लगती है। किससे प्रेम करने लगती है? गनीमेड से। क्लियर फ्रेंड्स? तो Phebe falls in love with Ganymede.
देखिए फ्रेंड्स, ये जो मैं क्वेश्चन आपको दे रहा हूँ, यहाँ मैं बहुत ज़्यादा क्वेश्चन फ्रेम नहीं कर रहा, क्योंकि जो हमारे कैरेक्टर्स हैं डायरेक्ट उन पे क्वेश्चंस बहुत सारे बन जाते हैं। अगर 15 से 20 कैरेक्टर्स भी अगर प्ले में हैं तो 20 क्वेश्चंस वहाँ फ्रेम हो जाते हैं। तो उन क्वेश्चंस को who is who, who is who, कौन क्या है, तो वो क्वेश्चंस मैं यहाँ फ्रेम नहीं कर रहा हूँ। वो क्वेश्चंस आप जब कैरेक्टर्स आप लर्न कर चुके हैं तो वहाँ से आपके तैयार हो जाते हैं। यहाँ तो मैं वो पॉइंट वाइज क्वेश्चंस आपको दे रहा हूँ जो प्ले के टेक्स्ट से निकल कर आते हैं। क्लियर फ्रेंड्स? एक कैरेक्टर है यहाँ मेलनकली कैरेक्टर, और मेलनकली कैरेक्टर कौन है? वो है friends Jaques. Jaques is a melancholy character in the play, और उसको क्या कहा जाता है? मेलनकली जैक्स कहा जाता है। पॉइंट क्लियर है फ्रेंड्स? ओलिवर ने मना कर दिया किसकी एजुकेशन को वो बर्बाद कर देता है, वो बर्बाद कर देता है ऑरलैंडो को। क्यों? क्योंकि वो उसको स्कूल ना भेजता है, नहीं भेज के वो बर्बाद कर देता है। Oliver denied Orlando's education. Point clear friends? Play के एंड में एक कैरेक्टर है, वो कहता है कि मुझे तो कहीं नहीं जाना, सब तुम अपना राजकाज संभालो, सब महल चले जाओ, मुझे तो यहीं जंगल में रहना है। और वो कैरेक्टर कौन है? वो है फ्रेंड्स यही मेलनकली कैरेक्टर जैक्स। ये कहता है कि मुझे तो बस अब मोनेस्ट्री में ही यहाँ रहना है, मुझे तो अब यहाँ संन्यासी मुझे भी बन जाना है। क्लियर है friends? At the end of the play Jacks decide decides, और क्या डिसाइड करता है? To go at a monastery. Point clear? Monastery. Celia और जो रोजलिंड हैं, जब वो ड्यूक फ्रेडरिक के महल से निकल जाती हैं तो एक कैरेक्टर को जो ड्यूक है वो उन्हें खोजने के लिए भेजता है, और वो कैरेक्टर कौन है फ्रेंड्स? वो है ओलिवर। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए लिख लेते हैं। When Celia and Rosalind slips into the forest, Duke Frederick sends Oliver to search them. Point clear हुआ फ्रेंड्स? तो चलिए नोट कर लेते हैं फिर। देखिए, ओरलैंडो को मारने की सारी प्लानिंग कर ली गई ओलिवर के द्वारा। एक जो रेसलिंग थी, जो कुश्ती थी, कुश्ती का पर्पज ये था कि जो ओरलैंडो है उसको मार दिया जाए, चार्ल्स उसको मार दे, लेकिन वहाँ ओरलैंडो बच जाता है क्योंकि वो कुश्ती जीत जाता है। तो उसके बाद भी जो उसका भाई है ओलिवर, वो वहाँ चुप नहीं बैठता। वो क्या करता है, जिस रूम में उस कुश्ती के बाद जब ओरलैंडो घर लौटता है तो जहाँ जिस रूम में वो सोया है वहाँ पर ओरलैंडो आग लगवा देता है। क्लियर फ्रेंड्स? तो when Orlando returns home from the wrestling match, returns home after the wrestling match, Oliver burns Orlando's room in order to kill him. Point clear friends? जब ओलिवर को ये पता लगता है, ओलिवर सॉरी, जब ओलिवर फ्रेडरिक को ये आके बताता है कि मैं उनको नहीं ढूंढ पाया, किसको नहीं ढूंढ पाया, मैं ओरलैंडो को नहीं ढूंढ पाया, तो ड्यूक फ्रेडरिक क्या करता है, वो ओलिवर की जो लैंड है उसको वो सीज कर लेता है। एक्चुअल में क्या है फ्रेंड्स, देखिए, जब दोनों बेटियां भागी ड्यूक फ्रेडरिक की, यानी सीलिया और रोजलिंड जब महल से निकल गई, तो ड्यूक को लगा कि इसमें जो हाथ है वो है ओरलैंडो का, और ओरलैंडो को पकड़ने के लिए, ओरलैंडो को लाने के लिए भेजा जाता है ओलिवर को। लेकिन ओलिवर आके कह देता है कि मुझे तो ओरलैंडो मिला नहीं। अब जब मिला नहीं तो ड्यूक फ्रेडरिक गुस्सा हो जाता है और जो ओरलैंडो की लैंड है वो उसको सीज कर देता है। पॉइंट क्लियर हुए friends? When Oliver reports that he has been unable unable to find Orlando, कि जब ओलिवर आके बताता है, किसको बताता है फ्रेंड्स, ड्यूक फ्रेडरिक को, कि उसे जो है जो ऑरलैंडो है वो नहीं मिला, तो Duke Frederick seizes Orlando's sorry Oliver's land. तो ओलिवर की जो लैंड है उसको वो जब्त कर लेता है। देखिए जो रोजालिंड है, रोजालिंड ने ऑरलैंडो की जो हेयर है उनको कंपेयर किया है, और वो किससे कंपेयर किया है, हेयर ऑफ जूडस, जूडस के हेयर से कंपेयर किया है। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन पड़ता है friends. Rosalind compare Orlando's hair to the hair of Judas. अब देखिए यहाँ ये बता दूं मैं जूडस कौन है। देखिए जो जूडस है वो क्या था, वो एक अपोसल था क्राइस्ट का। अपोसल से मतलब है फ्रेंड्स एक डिसिपल था, एक शिष्य था क्राइस्ट का, जिसने जीसस क्राइस्ट को धोखा दे दिया था ज्यू के खिलाफ। और धोखा तो दे दिया उसने जीसस को, धोखा देने के बाद वो रिमोर्स से इतना भर गया, इतना ज़्यादा वो दुखी हुआ, इतना ज़्यादा वो पश्चाताप से भर गया कि उसने सुसाइड कर ली थी। और आज जूडस एक नाउन भी है, और वो किसके लिए यूज़ होता है, वो यूज़ होता है एक ऐसे फ्रेंड के लिए जो अक्सर हमें धोखा दे देता है। क्लियर फ्रेंड्स? तो अगर हम कहीं यूज़ कर रहे हैं अ जूडस, तो it means we are saying that our friend is treacherous. Clear friends? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जूडस क्लियर हो गया, बात समझ में आ गई या रेफरेंस लिखने की जरूरत है? रोजालिंड कहती है कि जो ऑरलैंडो का जो प्रेम है वो तो वर्स है, फीका है। किससे फीका है? एक जो स्नेल होता है वो उससे भी खराब है, एक स्नेल से भी आ, गया गुजरा है। Rosalind says that Orlando's love is worse than a snail. Snail क्या होता है फ्रेंड्स? एक घोंघा होता है जो, अ, आपकी नदी होती है, नदी में वो स्नेल मिलता है, एक सीपी होती है, यू नो, एक स्नेल होता है जैसा शंख होता है, शंख की तरह से। क्लियर फ्रेंड्स? तो उसको स्नेल कहा जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स नोट कर लेते हैं। क्वेश्चन कम्युनिटी टैब में मैंने आपसे पूछा था, मैंने कहा था कि हम Shakespeare को बंद कर दें, रोक दें, या Shakespeare के प्लेज हैं उनको भी कंटिन्यू रखें। तो फ्रेंड्स लगभग इक्वली दोनों लोगों की राय थी, सब लोगों के इक्वली कमेंट्स थे। लगभग आई थिंक 52% जो वोटिंग थी वो थी Shakespeare को, अ, कंटिन्यू करने के पक्ष में, और बाकी जो बचे हुए थे रेस्ट 48% आप लोगों का मत था कि हमें Shakespeare को अब ब्रेक दे देना चाहिए। एक्चुअली फ्रेंड्स देखिए, अब जो मेरी जो पर्सनल राय है वो ये है कि हम Shakespeare को अब थोड़ा सा पॉज दे दें, क्योंकि हमारे जो बाकी ऑथर्स हैं उनको भी हम अब कवर कर लेते हैं, और बाकी को कंप्लीट करने के बाद जब हमें थोड़ा टाइम मिलेगा तब हम Shakespeare के जो बाकी प्लेज हैं, अबाउट 4 टू 5 टू 6 प्लेज अभी हैं, 4 से 6 प्ले हम और कर सकते हैं अभी, तो उनको हम तब डिस्कस कर लेंगे। तो मुझे भी खुद ऐसा ही लगता है। तो कल से हम क्या स्टार्ट करेंगे, कल से हम जो हमारा लास्ट प्ले है उसको हम स्टार्ट करें, सॉरी लास्ट ऑथर है हमारा टीजीटी का, यानी जॉन गाल्सवर्दी, गाल्सवर्दी को हम स्टार्ट करेंगे। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए अभी इस प्ले को ही अब थोड़े से और क्वेश्चंस बचे हैं उनको हम डिस्कस करते हैं। देखिए रोजालिंड कहती है कि, कहती है कि जो एक प्रेम है, प्रेम से एंटायर हिस्ट्री में, वर्ल्ड की हिस्ट्री में कोई भी व्यक्ति नहीं मरा, क्योंकि ऑरलैंडो, तो Rosalind says that love never caused a man's death in the entire history of the world. देखिए फ्रेंड्स, आपको एक बात और मैं बता दूं, अब जो हमारा बाकी सिलेबस है, बाकी जो ऑथर्स हैं, उनको हम इस तरह से स्टडी करेंगे कि पहले लेक्चर में तो हम ऑथर की बायोग्राफी को डिस्कस करेंगे, सेकंड लेक्चर में हम ऑथर के जो इम्पोर्टेंट वर्क्स हैं उनको हम डिस्कस करेंगे, और जो थर्ड लेक्चर है उसमें हम उन वर्क्स को डिटेल डिस्कस करेंगे। चूँकि हमारे चैनल पर बहुत सारे हमारे एस्पायरेंट ऐसे हैं जो टीजीटी की भी तैयारी कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि जो जूनियर वाली भर्ती है इसमें भी हम अपीयर हो जाएं। तो दोनों के लिए देखिए जो डायरेक्शंस हैं, जो केसेस हैं, जो स्टडी हमें करनी है, ये तो मैं एक दूसरा लेक्चर आपको दे दूंगा, उसमें मैं बता दूंगा कि हमें किस तरह से उसको प्लानिंग करना है, कैसे तैयारी करनी है। लेकिन जो हमारे पास ऑथर्स हैं उनको हम इस तरह से हम डिवाइड करेंगे कि जो दो लेक्चर हैं वो तो हमारे लिए सबके लिए कॉमन होंगे, क्योंकि आप ही लोग हैं, आपको जूनियर में भी बैठना है, आपको टीजीटी में भी बैठना है। चूँकि जूनियर आपके बड़े नज़दीक है, अबाउट फोर्टी डेज़ आपको बचे हैं, फोर्टी टू फिफ्टी डेज जो भी होंगे वो आपके एग्जामिनेशन के लिए बचे हैं। तो उसमें आपको अपनी जो तैयारी है उसको थोड़ा सा आप एक्स्ट्रा एफर्ट करके आपके पास एक एक्स्ट्रा अपॉर्चुनिटी है जॉब पाने के लिए, तो क्यों ना उसको अवेल किया जाए। तो जितने भी लेक्चर्स हैं और जो अब आने वाले जो लेक्चर्स हैं वो जूनियर के लिए और आपकी टीजीटी के लिए दोनों के लिए वो कॉमन होंगे। लेकिन जो जूनियर वाला है उस पर मैं थंबनेल पे जूनियर ऐड कर दूंगा और जो जूनियर के लिए नहीं है, जो टीजीटी के लिए है, उस पर वहाँ जूनियर ऐड नहीं किया जाएगा। बात क्लियर फ्रेंड्स? मैं जो कहना चाह रहा हूँ शायद आप समझ गए होंगे, ताकि हमें दोनों तरफ से बेनिफिट मिल जाए। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए कैरेक्टर है ओरलैंडो। ओरलैंडो जब उस लॉयनस को स्ले कर देता है, उसकी आर्म भी वुंडेड हो जाती है और एक हैंकरचीफ है उसका जो ब्लड में सन जाता है। तो ओलिवर उस ओरलैंडो के हैंकरचीफ को गैनीमेड को पास ऑन कर देता है। क्लियर फ्रेंड्स? तो Oliver delivers Orlando's bloody handkerchief Orlando's bloody handkerchief to Ganymede. किसको देता है फ्रेंड्स? वो गनीमेड को देता है। और गनीमेड क्या होती है, वो इसको देख के वो बेहोश हो जाता है। क्लियर? अब फ्रेंड्स एक कैरेक्टर है वो डिस्गाइज्ड है, तो कभी उसको हम मेल मान लेते हैं, कभी फीमेल मान लेते हैं, ऐसा ही चल रहा है प्ले में। ओलिवर प्रॉमिस करता है ओरलैंडो से कि जब मेरी शादी हो जाएगी एलिना से तो मैं जो ओरलैंडो है तुम्हें, मैं जो अपना स्टेट है, अपना राज्य है, वो मैं तुम्हें सौंप दूंगा। क्लियर फ्रेंड्स? तो Oliver promises Orlando that he will deliver. Point clear हो गया फ्रेंड्स। तो चलिए देखिए, जो प्ले है इस प्ले में एक ईपीलॉग है, और अब से पहले जो ईपीलॉग पढ़ा था वो हमने कहाँ पढ़ा था फ्रेंड्स, वो द टेम्पेस्ट में था, जो प्रोस्पेरो एक ईपीलॉग कहता है। तो इस प्ले में भी ईपीलॉग है, और इसका जो ईपीलॉग है वो बोलती है रोजालिंड। रोजालिंड उस ईपीलॉग को बोलती है। The play has an epilogue spoken by Rosalind. Point clear हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए जो प्ले है हैप्पी एंडिंग से खत्म हो जाता है, और इस प्ले में फोर कपल बनते हैं, और वो फोर कपल कौन-कौन से हैं। पहला जो कपल है वो है फ्रेंड्स ऑरलैंडो एंड रोजालिंड। दूसरा है friends Oliver and Celia. Clear friends. जो तीसरा कपल है वो है फ्रेंड्स टचस्टोन एंड ऑड्रे, और जो लास्ट कपल है वो है friends Silvius and Phebe. Clear friends. तो प्ले के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे वो हमने सारे डिस्कस कर लिए। प्ले हमारा कंप्लीट हो जाता है, और नेक्स्ट हम जो कल से हमारे जो लेक्चर शुरू होंगे वो होंगे फ्रेंड्स जॉन गॉल्सवर्दी पर। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। और हाँ, फर्स्ट टाइम चैनल पर आए हैं तो फ्रेंड्स कुछ ड्यूटीज़ हैं यू हैव टू डू। तो चलिए now thanks for watching this video.